हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो सब लोग बच्चों? I hope सारे लोग बहुत बढ़िया होंगे और तैयारी मस्त तरीके से कर रहे होंगे। तो आज बेटा ऑन डिमांड हम लेकर आए हैं चैप्टर MOLECULAR INHERITANCE। तो बिना देर करे लेट्स स्टार्ट इट। तो MOLECULAR INHERITANCE चैप्टर बात करता है वो ऐसा कौन सा बायोमोलिक्यूल है जो इनहेरिटेंस के लिए रिस्पॉन्सिबल है, जेनेटिक इंफॉर्मेशन को कैरी करता है। तो चैप्टर को यहीं से शुरू करते हैं बेटा। पहले ढूंढते हैं कि वो कौन सा बायो, अ, केमिकल है, बायोमोलिक्यूल है जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन को कैरी कर रहा है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं with search for genetic material. तो मेंडल का काम सन 1900 में, ईयर 1900 में मेंडल का काम जैसे ही सबके सामने आया तो दौड़ शुरू हो गई कि भाई जेनेटिक इंफॉर्मेशन को कौन कैरी करता है, जेनेटिक मटेरियल कौन है। और इसमें सबसे पहला काम आया ग्रिफिथ साहब का सन 1928 में, 1928 में। उन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट में स्ट्रेप्टोकोकस, जिसको हम न्यूमोनोकोकस भी कह देते हैं, बैक्टीरिया लिया, जिसके दो स्ट्रेन होते हैं। Are two strain non capsulated होता है और बीमारी नहीं करता, वहीं एस थ्री स्ट्रेन कैप्सुलेटेड होता है और बीमारी करता है। उन्होंने पकड़ ली एक चुईया। जब आर टू स्ट्रेन को लिविंग इंजेक्ट किया तो चूहिया को कुछ नहीं हुआ, जब एस थ्री स्ट्रेन को इंजेक्ट किया तो चूहिया भगवान को प्यारी हो गई। लेकिन जब एस थ्री स्ट्रेन को हीट किल करके चूहिया में डाला, हीट किल करने का मतलब है कि एस थ्री स्ट्रेन को कुछ करने लायक नहीं छोड़ा, और जब उसको चूहिया में इंजेक्ट किया बेटा तो चूहिया भगवान को प्यारी हो, भगवान को प्यारी नहीं हुई, क्योंकि एस थ्री स्ट्रेन को कुछ करने लायक छोड़ा नहीं। फिर उन्होंने एक मिक्सचर लिया जिसमें आर टू स्ट्रेन को जिंदा रखा और एस थ्री स्ट्रेन को हीट किल किया और उस मिक्सचर को इंजेक्ट कर दिया चूहिया के अंदर। तो उम्मीद तो यही थी कि चूहिया को नहीं मरना चाहिए, क्योंकि आर टू स्ट्रेन तो कुछ करता नहीं और एस थ्री स्ट्रेन को कुछ करने लायक छोड़ा नहीं। लेकिन सरप्राइजिंगली चूहिया बेचारी भगवान को प्यारी हो गई। तो उन्होंने सोचा ऐसा क्या हुआ, तो फिर कंक्लूजन निकाला गया कि एस थ्री स्ट्रेन ने मीडियम में कुछ छोड़ा है और उस कुछ को आर टू स्ट्रेन ने मीडियम से उठा लिया है, जिसको उठाने के बाद आर टू स्ट्रेन ट्रांसफॉर्म होकर एस थ्री स्ट्रेन बन गया और उसने चूहिया को मार डाला। अब ग्रिफिथ को कोई आइडिया नहीं था कि वो क्या है। उस कुछ को उन्होंने नाम दिया ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल, और उस ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल के बायोकेमिकल नेचर का ग्रिफिथ को कोई आइडिया नहीं था। लेकिन ये तय था कि वो जो कुछ है वो जेनेटिक मटेरियल हो सकता है, क्योंकि उसमें ये दम है, उसमें ये हिम्मत है कि वो आर टू स्ट्रेन को एस थ्री स्ट्रेन बना दे रहा था, माने कि वो ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल जेनेटिक मटेरियल हो सकता है। फिर बहुत सालों बाद 1944 में ग्रिफिथ का एक्सपेरिमेंट दोहराया गया। किसने रिपीट किया? मैक्लियोड, मकार्टे और एवरी ने। इन्होंने ग्रिफिथ के एक्सपेरिमेंट को लेबोरेटरी कंडीशंस में दोबारा दोहराया। उन्होंने क्या किया, हीट किल्ड स्ट्रेन लिया एस थ्री का और उसमें से उसके प्रोटीन, डीएनए और आरएनए को एक्सट्रैक्ट कर लिया, अलग से निकाल लिया। फिर उन्होंने एक टेस्ट ट्यूब ली और उसमें डाला आर टू स्ट्रेन को।
Are to strain के साथ उन्होंने क्या किया, इस प्रोटीन डीएनए और आरएनए के मिक्सचर को उस टेस्ट ट्यूब में डाल दिया जो उन्होंने किससे निकाला था, हीट किल्ड एस थ्री स्ट्रेन से, और साथ में डाला आरएनएज एंजाइम। आरएनएज क्या करता है, आरएनए को खत्म कर देता है। तो जब उन्होंने इस टेस्ट ट्यूब में आरएनएज को डाला, माने कि आरएनए खत्म हो गया होगा, लेकिन फिर भी ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा था, यानी कि आर टू एस थ्री में बदल रहा था, यानी कि ट्रांसफॉर्मेशन करने में आरएनए का कोई रोल नहीं है। फिर उन्होंने इस्तेमाल करा protease enzyme. Protease enzyme protein को खत्म कर देता है, लेकिन प्रोटीन को खत्म करने के बावजूद भी ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा था, यानी कि ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल प्रोटीन भी नहीं है। लेकिन जब उन्होंने तीसरी टेस्ट ट्यूब में डीएनएज डाला जो डीएनए को खत्म करता है, तो ट्रांसफॉर्मेशन रुक गया, यानी कि ट्रांसफॉर्मेशन करने के पीछे किसका हाथ था, डीएनए का। यानी कि ग्रिफिथ ने जिस ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल की बात करी थी वो और कोई नहीं बल्कि डीएनए था। अब उन्होंने दुनिया के सामने सबसे पहले ये सजेशन दिया कि डीएनए जेनेटिक मटेरियल हो सकता है, लेकिन उनकी बात को किसी ने माना नहीं, क्योंकि एनसीईआरटी कह रही है 1933 से 1944 के बीच में लोग ये मानकर बैठे थे कि प्रोटीन ही जेनेटिक मटेरियल होता है, और जिस बात को वो 10 साल से मानकर बैठे हैं उन्होंने आसानी से इस बात को नहीं माना कि डीएनए जेनेटिक मटेरियल होता है। फिर उसके बाद 1952 में एक बहुत बड़ा एक्सपेरिमेंट आया, हर्षे एंड चेज एक्सपेरिमेंट, जिसको हम वियरिंग ब्लेंडर एक्सपेरिमेंट के नाम से भी जानते हैं। इसने सारे डिस्कशन को ही खत्म कर दिया। इस एक्सपेरिमेंट के बाद इस बात पे ठप्पा लग गया कि डीएनए ही जेनेटिक मटेरियल होता है और इसको कोई अब झुटला नहीं सकता। एनसीईआरटी में एक लाइन लिखी हुई है, Hershey and Chase experiment provided unequivocal proof that DNA is the genetic material. Unequivocal proof मतलब जिसको झुटलाया नहीं जा सकता। इन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट में क्या किया, इन्होंने एक बैक्टीरियोफाज पकड़ा, यानी कि ऐसा वायरस जो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता है, और उसको किया radio actively label. Radio actively label करने का मतलब होता है जब आप किसी भी ऑर्गेनिज्म में कोई रेडियो एक्टिव पदार्थ जो है इनकलकेट कर दो, उसके मॉलिक्यूल्स में रेडियो एक्टिव पदार्थ को डाल दो ताकि जहां जहां वो हो चमके, फॉस्फोरेसेंस दिखाई दे। तो उन्होंने क्या किया, पहले इस बैक्टीरियोफाज को ऐसे मीडियम पे ग्रो करवाया जिसमें एस थर्टी फाइव वाला सल्फेट था। S thirty five radioactive isotope है सल्फर का, तो एस थर्टी फाइव वाले सल्फेट वाले मीडियम में वायरस को ग्रो करवाया। उस मीडियम में ऑब्वियसली इकोलाई होगा क्योंकि वायरस जो है एबायोटिक मीडियम पर नहीं बायोटिक मीडियम पर ग्रो करता है बेटा। तो उन्होंने क्या किया, इस मीडियम पर ग्रो कराया। तो हम जानते हैं सल्फर होता है प्रोटीन में, यानी कि वायरस का जो प्रोटीन कोट है उसमें कौन आकर भर गया, उसमें एस थर्टी फाइव वाला सल्फर आकर भर गया। यानी कि ये वाला जो बैक्टीरिया, ये वाला जो बैक्टीरियोफाज था, उसका जो प्रोटीन कोट है वो एस थर्टी फाइव के साथ हमने रेडियो एक्टिवली लेबल कर दिया।
ऐसे ही इन्होंने दूसरे बैक्टीरियोफाज को पकड़ा और उसको ऐसे मीडियम में कराया, ग्रो कराया जिसमें पी थर्टी टू वाला फॉस्फेट था। पी पी थर्टी टू भी रेडियो एक्टिव आइसोटोप है। तो फिर ऑब्वियसली फॉस्फोरस तो डीएनए में होता है, तो वायरस का हमने डीएनए रेडियो एक्टिवली लेबल कर दिया। तो हमारे पास दो तरह के वायरस हैं, एक का प्रोटीन कोट एस थर्टी फाइव के साथ लेबल्ड है और दूसरे का डीएनए पी थर्टी टू के साथ रेडियो एक्टिवली लेबल्ड है। इस पूरे एक्सपेरिमेंट को हम तीन भागों में बांटते हैं। सबसे पहले हम इन्फेक्शन करवाते हैं, जिसमें वायरस जो कुछ भी उसको अपना इंजेक्ट करना है होस्ट के अंदर इंजेक्ट कर देता है। दूसरा होता है ब्लेंडिंग, जिसमें हम इस पूरे के पूरे सोल्यूशन को बहुत तेज़ी से घुमाते हैं, बहुत तेज़ी से शेक करते हैं, ताकि वायरस का वो हिस्सा जो इकोलाई के अंदर नहीं जा पाया है वो उससे अलग रहे। और तीसरा होता है सेंट्रीफ्यूगेशन, मतलब हम इस पूरे मिश्रण को बहुत तेज़ी से एक सेंट्रीफ्यूज मशीन पे घुमाते हैं तो नीचे बन जाता है प्रेसिपिटेट, जिसे हम बोलते हैं पैलेट, और ऊपर आ जाता है सुपरनेटेंट। अब बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है बेटा कि पैलेट में क्या होता है। पैलेट में होती है भारी चीज, और वो भारी चीज क्या है? ई कोलाई का सेल, जिसके अंदर वायरस का वो हिस्सा है जो ई कोलाई के अंदर इंजेक्ट किया गया है वायरस के द्वारा। और सुपरनेटेंट होता है ऊपर का पानी पानी, और सुपरनेटेंट में वायरस का वो हिस्सा पड़ा हुआ होगा जो ई कोलाई के अंदर नहीं गया। तो फिर इन्होंने अपने दो एक्सपेरिमेंट लगाए। पहले एक्सपेरिमेंट में ई कोलाई को ऐसे वायरस से इन्फेक्ट करवाया जिसका प्रोटीन कोट रेडियो एक्टिवली लेबल्ड था, और दूसरे एक्सपेरिमेंट में ई कोलाई को उस वाले वायरस के साथ इन्फेक्ट करवाया जिसका डीएनए रेडियो एक्टिवली लेबल्ड था। राइट, दोनों एक्सपेरिमेंट उन्होंने चलाए, पहले इन्फेक्शन हुआ, फिर ब्लेंडिंग करी, फिर सेंट्रीफ्यूगेशन करा। तो फिर हमने देखा कि जो हमारे पास टेस्ट ट्यूब आई उसमें दोनों टेस्ट ट्यूब में नीचे पैलेट था और ऊपर सुपरनेटेंट था। तो पहले वाले एक्सपेरिमेंट में उन्होंने देखा कि जब उन्होंने एक्सरे डाला बेटा, क्योंकि जब भी रेडियो एक्टिव पदार्थ पे आप एक्सरे डालते हो तो वो फॉस्फोरिसेंस दिखाता है, यानी कि वो चमकता है। तो जो पहला एक्सपेरिमेंट था जहां उन्होंने एस थर्टी फाइव लिया था प्रोटीन कोट में, उस वाले एक्सपेरिमेंट में जब उन्होंने एक्सरे एक्सपोज किया तो पैलेट में फॉस्फोरिसेंस नहीं था, यानी कि पैलेट चमक नहीं रहा था। और अगर पैलेट नहीं चमक रहा है, इसका मतलब समझ जाओ बेटा, पैलेट में क्या था? ई कोलाई और ई कोलाई का वो और वायरस का वो हिस्सा जो ई कोलाई के अंदर आया है। तो समझ जाओ मेरे बच्चों, अगर सुपरनेटेंट में चमक है, इसका मतलब एस थर्टी फाइव जो है वो गया ही नहीं है ई कोलाई के अंदर, तभी तो वो सुपरनेटेंट में चमक रहा है। और दूसरे एक्सपेरिमेंट में जहां उन्होंने पी थर्टी टू इस्तेमाल किया था, वहां पे पैलेट चमक रहा था, सुपरनेटेंट नहीं चमक रहा था। और पैलेट चमक रहा था, इसका मतलब समझ जाओ, पैलेट, पैलेट में पी थर्टी टू के होने का मतलब क्या है कि वायरस का वो हिस्सा ई कोलाई के अंदर गया है। तो समझ जाओ, यहां से ये पूरा एक्सप्लेन हो गया कि डीएनए ही जेनेटिक मटेरियल होता है, और इस बात पर ठप्पा लग गया।
तो अब सबके सामने ये तो आ गया कि डीएनए जेनेटिक मटेरियल होता है। अब एक नई दौड़ शुरू हो गई कि अब हमें डीएनए के स्ट्रक्चर को जानना है, जिसमें सबसे पहला काम आया डीएनए के स्ट्रक्चर को जानने में और एक्सपेरिमेंट करने में। आप जानते हो 1953 में सबसे फेमस मॉडल है वॉटसन और क्रिक मॉडल, लेकिन उनका मॉडल पूरी तरह एक इंडिपेंडेंट मॉडल नहीं था, वो दो साइंटिस्ट के कामों के ऊपर बेस्ड था। पहला काम था विल्किंस और फ्रैंकलिन का। विल्किंस और फ्रैंकलिन ने डीएनए की एक्सरे क्रिस्टलोग्राफिक स्टडी की थी, जिसमें उन्होंने डीएनए के सोल्यूशन पे जब एक्सरे डाला तो उन्हें फोटोग्राफिक फिल्म पे दिखाई दिया एक हेलिकल स्ट्रक्चर। तो ये बताने वाले कि डीएनए का हेलिकल स्ट्रक्चर होता है, सबसे पहले विल्किंस और फ्रैंकलिन थे। फिर दूसरा साइंटिस्ट थे जिन्होंने काम किया, वो थे चारगाफ। चारगाफ साहब ने काम किया कि डीएनए किन से मिलकर बनता है, उसमें कौन-कौन से बेसेस प्रेजेंट होते हैं। और ध्यान रखना है कि चारगाफ रूल हम सिर्फ डबल स्ट्रैंडेड डीएनए के लिए ही अप्लाई कर सकते हैं, सिंगल स्ट्रैंडेड नहीं। चारगाफ साहब ने बताया कि डीएनए में जितने प्यूरिन्स होते हैं उतने ही पिरामिडीन्स होते हैं। उन्होंने बताया कि डीएनए में जितना एडिनिन होता है उतना ही थाइमिन होता है, और जितना साइटोसिन होता है बिल्कुल उतना ही ग्वानिन होता है। तो विल्किंस और फ्रैंकलिन और चारगाफ साहब के काम को इस्तेमाल करके वॉटसन और क्रिक ने अपना मॉडल दिया, जिसमें उन्होंने बताया कि डीएनए एक डबल स्ट्रैंडेड स्ट्रक्चर है जिसमें दो स्ट्रैंड्स होते हैं, वो आपस में एंटी पैरेलल होते हैं, एक की पोलैरिटी 5 प्राइम टू 3 प्राइम होती है, दूसरे की 3 प्राइम टू 5 प्राइम होती है, और उनमें बीच में होते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड्स जो इस हेलिकल स्ट्रक्चर को क्या बनाते हैं, स्टेबल बनाते हैं। दो बेस पेयर के बीच का डिस्टेंस होता है 0.34 नैनोमीटर, और ये जो डीएनए का हेलिकल स्ट्रक्चर है इसमें एक पिच की जो लेंथ होती है, जब डीएनए एक पूरा टर्न कंप्लीट कर लेता है तो उसको हम कहते हैं वन डीएनए हेलिक्स या फिर, अ, पिच। और एक पिच में 10 बेस पेयर होते हैं, 10 बेस पेयर, और एक बेस पेयर का अंतर होता है 0.34 नैनोमीटर। तो इंटू 10 करेंगे तो आ जाएगा एक हिच, एक पिच का लेंथ, जो कि हमारा कितना होता है 3.4 नैनोमीटर। दो डीएनए स्ट्रैंड्स के बीच का डिस्टेंस होता है 2 नैनोमीटर। अब यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, what is the hallmark of Watson and Crick model? Direct question आता है। The hallmark of Watson and Crick model is complementary base pairing, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, यानी कि एडिनिन हमेशा थाइमिन के साथ पेयरिंग करता है और साइटोसिन हमेशा ग्वानिन के साथ पेयरिंग करता है। एडिनिन थाइमिन के बीच में दो हाइड्रोजन बॉन्ड्स होते हैं, साइटोसिन और ग्वानिन के बीच में तीन हाइड्रोजन बॉन्ड्स होते हैं। अब यहाँ पे दो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, ध्यान से सुनिएगा कि जो डीएनए का डबल हेलिकल स्ट्रक्चर होता है उसको स्टेबिलिटी कौन देता है। तो एनसीईआरटी में इसके दो रीजंस लिखे हुए हैं और ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला है हाइड्रोजन बॉन्ड्स, डीएनए के हेलिकल स्ट्रक्चर को स्टेबिलिटी देते हैं। दूसरा, जितने भी बेस पेयर्स होते हैं उनका प्लेन जो है वो सेम होता है, डिफरेंट नहीं होता। माने कि one base pair stacks over the other, the plane of other base pair, दोनों एक ही, जितने भी बेस पेयर्स होते हैं वो सारे एक ही प्लेन में होते हैं। ओके, फिर उसके बाद वो पूछता है कि डीएनए में जो दो स्ट्रैंड्स होते हैं उनके बीच का जो डिस्टेंस है वो यूनिफॉर्म बना रहता है, कहीं कम कहीं ज़्यादा नहीं होता, इसका कारण क्या होता है? तो आप जवाब दोगे कि हमेशा प्यूरिन के सामने पिरामिडिन आता है, एडेनिन के सामने थाइमिन और साइटोसिन के सामने ग्वानिन। ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वॉटसन और क्रिक मॉडल से बनते हैं। अगर हम डीएनए के स्ट्रक्चर की बात करें तो आप सब लोग जानते हो कि डीएनए एक डीऑक्सी पॉलीन्यूक्लियोटाइड है जिसमें बहुत सारे डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं, डीऑक्सीराइबोज शुगर होती है, नाइट्रोजनस बेस होते हैं और फाइव प्राइम एंड पर होता है फॉस्फेट और वन प्राइम एंड पर होता है, अ, शुगर की वन प्राइम कार्बन पर होता है नाइट्रोजनस बेस, जो कि एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और थाइमिन हो सकता है। वहीं आरएनए में वो एडेनिन, ग्वानिन, यूरेसिल और एडेनिन, ग्वानिन, यूरेसिल और ये होता है आपका साइटोसिन, थाइमिन वहाँ नहीं होता। अब यहाँ पे एक बढ़िया क्वेश्चन बनता है बेटा कि यूरेसिल और थाइमिन में अंतर क्या है। अगर आप यूरेसिल के ही स्ट्रक्चर पर बेटा फाइव पोजीशन पर मिथाइल ग्रुप लगा दो तो वो थाइमिन बन जाता है, यानी कि थाइमिन को आप दूसरे शब्दों में फाइव मिथाइल यूरेसिल भी कह सकते हो। ओके, दिस इज इंपॉर्टेंट. चलिए अब एनसीईआरटी में एक बहुत इंपॉर्टेंट डेटा लिखा है बेटा कि अगर हमें डीएनए की लेंथ को मेजर करना हो तो हम किन फॉर्म्स में कर सकते हैं। डीएनए की लेंथ को हम बेटा अगर डीएनए सिंगल स्ट्रैंडेड है तो हम उसको न्यूक्लियोटाइड्स के उसमें कितने नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स हैं या कितने नंबर ऑफ बेसेस हैं इसके फॉर्म पर मेजर करते हैं। लेकिन अगर डीएनए डबल स्ट्रैंडेड है तो हम उसमें काउंट करते हैं नंबर ऑफ बेस पेयर्स, कितने जोड़े हैं। अब एनसीईआरटी में बेटा कुछ बहुत इंपॉर्टेंट डेटा दे रखा है, जैसे पहला डेटा उन्होंने दे रखा है फाइव वन सेवेंटी फोर का। फाइव वन सेवेंटी फोर एक बैक्टीरियोफाज है, एक वायरस है जिसका डीएनए डबल स्ट्रैंडेड सर्कुलर होता है और उसमें जो बेस पेयर दे रखे हैं वो दे रखे हैं फाइव थ्री, सॉरी उसमें जो बेसेस दे रखे हैं, ये गलती आपको नहीं करनी है बेटा, उसमें कितने बेसेस हैं five three eight six bases या न्यूक्लियोटाइड्स, बेस पेयर्स नहीं, क्योंकि डीएनए कैसा है सिंगल स्ट्रैंडेड। फिर उसके बाद सेकंड डेटा दे रखा है लैम्डा फाज का। लैम्डा फाज एक वायरस है, बैक्टीरियोफाज है, जिसका डीएनए डबल स्ट्रैंडेड लीनियर होता है और उसमें डेटा दे रखा है four eight five zero two base pairs. फिर ई कोलाई डीएनए आप जानते हो डबल स्ट्रैंडेड सर्कुलर और डेटा दे रखा है four point six into ten raise to the power six base pairs. और फिर दे रखा है ह्यूमन, ह्यूमन का ह्यूमन जीनोम, ह्यूमन जीनोम का मतलब है बेटा हैप्लॉइड कंटेंट और ह्यूमन का हैप्लॉइड कंटेंट होता है three point three into ten raise to the power nine base pairs. ये हमारा जीनोम कंटेंट है, यानी कि हमारे हैप्लॉइड सेल्स में इतना डीएनए होता है three point three into ten raise to the power nine. लेकिन अगर हम डिप्लॉइड सेल की बात करेंगे तो वो हो जाएगा six point six into ten raise to the power nine base pairs.
अगर आपको बेस पेयर्स को न्यूक्लियोटाइड्स में कन्वर्ट करना होता है बेटा तो आप इंटू टू कर देते हो, राइट। बेस पेयर को अगर आपको न्यूक्लियोटाइड्स में कन्वर्ट करना हो तो आप इंटू टू कर देते हो। अगर हम डीएनए की बात करें बेटा तो डीएनए में दो न्यूक्लियोटाइड्स के बीच में होता है फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड, और फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड जो होता है बेटा उसकी पोलैरिटी होती है three prime to five prime. अगर आपको किसी डीएनए में number of phosphodiester bonds count करने हो तो अगर वो डीएनए सिंगल स्ट्रैंडेड है, सिंगल स्ट्रैंडेड लीनियर है, तो फॉर्मूला होता है एन माइनस वन, जहां पर एन बेस पेयर्स नहीं है, न्यूक्लियोटाइड्स हैं। अगर आपको बेस पेयर दे रखे हो तो आप इंटू टू करके पहले न्यूक्लियोटाइड्स में उसको बदलोगे, फिर माइनस वन करोगे। जैसे सपोज आपको दे रखे हैं 200 बेस पेयर है, तो यानी कि न्यूक्लियोटाइड कितने हो गए 400, तो उस डीएनए में 400 माइनस वन फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड हुई, ये 200 बेस पेयर नहीं, अगर 200 न्यूक्लियोटाइड्स हैं। अगर कोई डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है, सपोज मैं एग्जांपल दे देती हूँ आपको, अगर एक कोई डबल स्ट्रैंडेड लीनियर डीएनए है और उसमें वो आपको बोल रहा है 200 बेस पेयर है, 200 बेस पेयर, तो यहाँ पे फॉर्मूला हो जाता है टू एन माइनस टू। अगर सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए है तो फॉर्मूला होता है एन माइनस वन, और अगर डबल स्ट्रैंडेड डीएनए तो फॉर्मूला हो जाता है टू एन माइनस टू। बात समझ में आ गई? सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए में आपको न्यूक्लियोटाइड्स देगा और डबल स्ट्रैंडेड डीएनए में आपको बेस पेयर देगा। अगर वो कह रहा है 200 बेस पेयर तो न्यूक्लियोटाइड हो जाएंगे 400, तो 400 माइनस दो will be the number of phosphodiester bonds. Okay, so this is about the background. और हाँ, एक लाइन और एनसीईआरटी में लिखी है कि सबसे पहले ये बताने वाले कि डीएनए जो है वो न्यूक्लियस के अंदर पाया जाता है, वो एक एसिडिक, अ, मटेरियल होता है, ये बताया था फ्रेडरिक मिशर ने, जो एनसीईआरटी में गिवन है। हाँ, चलिए, तो ये तो हो गया पूरा background, search for genetic material, DNA और डीएनए का स्ट्रक्चर। अब चलते हैं बेटा डीएनए वर्सेस आरएनए। डीएनए, अ, को जो सबसे पहले जो जेनेटिक मटेरियल था पृथ्वी पर वो आरएनए था, लेकिन आरएनए की ये गद्दी फिर छिन गई। क्यों छिन गई? क्योंकि आरएनए केमिकली और स्ट्रक्चरली कम स्टेबल होता है डीएनए से, और मोर ओवर आरएनए को भगवान जी ने एक काम दिया था कि भैया आपको जेनेटिक मटेरियल की तरह बिहेव करना है, लेकिन नहीं भैया, उनको तो और भी काम करने हैं, उनको स्ट्रक्चरल रोल भी निभाना है। स्ट्रक्चरल रोल कैसे? वो राइबोसोम बनाता है। कैटालिटिक रोल भी निभाना है, कैसे? वो राइबोजाइम की तरह भी बिहेव करता है। तो इसके चलते आरएनए की गद्दी छिन गई और आज की तारीख में डीएनए बैठा है, अ, जेनेटिक मटेरियल की गद्दी पर। तो जेनेटिक मटेरियल को स्टोर करने का काम डीएनए का है, लेकिन उसको आगे ट्रांसफर करने का काम आरएनए का होता है। ओके, अगर हम प्रॉपर्टी ऑफ जेनेटिक मटेरियल की बात करें तो जेनेटिक मटेरियल वो अच्छा होता है जो केमिकली स्टेबल हो, स्ट्रक्चरली स्टेबल हो, जो अपने आप को रेप्लिकेट कर सके, जो अपने आप में म्यूटेशन आने तो दे लेकिन बहुत ही स्लो रेट पर, और जो अपने आप को मेंडेलियन इनहेरिटेंस के पैटर्न पर इनहेरिट कर सके।
ओके, चलिए अब बात करते हैं बेटा रेप्लिकेशन की। रेप्लिकेशन का मतलब होता है डीएनए से डीएनए का बनना। अब रेप्लिकेशन एक सेमी कंजर्वेटिव प्रोसेस होता है, मतलब जब एक डीएनए से दो डीएनए बनते हैं तो एक स्ट्रैंड खुद का होता है, एक स्ट्रैंड मीडियम से नया बनाया जाता है। इस बात को प्रूव किया था यूकैरियोट्स के केस में टेलर एट ऑल ने, और इस बात को प्रोकैरियोट्स के केस में प्रूव किया था मेसेल्सन और स्टॉल ने ई कोलाई में। मेसेल्सन और स्टॉल ने सबसे पहले क्या किया, ई कोलाई को एक ऐसे मीडियम में डाल दिया जिसमें N fifteen H four C L था। अब यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि एन पंद्रह जो है वो रेडियो एक्टिव आइसोटोप नहीं है, वो नाइट्रोजन का हैवी आइसोटोप है। तो N fifteen H four C L ammonium chloride के मीडियम में ई कोलाई को बहुत सारी जनरेशंस तक ग्रो किया। तो ई कोलाई के डीएनए में जितना भी नाइट्रोजन था वो सारा पंद्रह वाला आ गया। हम जानते हैं डीएनए में नाइट्रोजन होता है नाइट्रोजनस बेसिस के अंदर, और वो एन फोर्टीन वाला होता है। लेकिन जब एन फिफ्टीन वाले मीडियम में ई कोलाई को बहुत जनरेशंस तक ग्रो कराया तो उसके डीएनए में जितना भी नाइट्रोजन था वो पंद्रह वाला आ गया। तो उसका डीएनए कैसा हो गया, पंद्रह पंद्रह, माने कि दोनों स्ट्रैंड्स में पंद्रह पंद्रह वाला नाइट्रोजन था। अब उन्होंने इस ई कोलाई को कौन से मीडियम में डाल दिया, N fourteen H four C L वाले मीडियम में। पहली जनरेशन में ग्रो कराया। तो पहली जनरेशन के बाद जो दो डीएनए मॉलिक्यूल बने वो कैसे थे, 14 15 14 15, यानी कि हाइब्रिड्स। फिर सेकेंड जनरेशन में जब उन्होंने कराया बेटा तो क्या बना, 14 15 15 15 14 15 15 15। आप ध्यान देना बेटा कि उन्होंने एक ट्रेंड को नोटिस किया कि जैसे जैसे जनरेशंस बढ़ रही हैं, जो नंबर ऑफ सबसे पहली जनरेशन में जो हाइब्रिड्स आए थे, हाइब्रिड हम किसको कहते हैं बेटा, 14 15 को, वो 100% थे। सेकेंड जनरेशन में हाइब्रिड घटकर 50% हो गए, 50% 14 15 बन रहे थे और 50% 14 14 बन रहे थे। 14 14 क्या है, अपने प्योर लाइट। फिर तीसरी जनरेशन में उन्होंने देखा कि हाइब्रिड घटकर 25% हो जाएंगे और प्योर लाइट बढ़ जाएंगे। फोर्थ जनरेशन में हाइब्रिड घटकर साढ़े बारह परसेंट हो जाएंगे, यानी कि 14 15, यानी कि हाइब्रिड तो जनरेशन दर जनरेशन घटते जा रहे हैं और प्योर लाइट 14 14 बढ़ते जा रहे हैं। तो ये क्वेश्चन बेटा डायरेक्ट आता है, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, आपसे सीधा पूछ लेगा कि पहली जनरेशन में हाइब्रिड कितने थे, आप बोलोगे 100%, सेकंड में 50%, थर्ड में 25%, फोर्थ में 12.5%। ओके, ये ट्रेंड आपको ध्यान रखना है। अब उन्होंने प्रूव कैसे किया कि ये सेमी कंजर्वेटिव प्रोसेस है, उन्होंने लिया सीजियम क्लोराइड जो कि डेंसिटी बेस्ड सेंट्रीफ्यूगेशन कराता है, माने कि डेंसिटी के हिसाब से बैंड्स बन जाते हैं। तो उन्होंने पहली जनरेशन में देखा कि सिर्फ एक ही बैंड बना, क्योंकि एक ही तरह का डीएनए था, 14 15 100% हाइब्रिड्स थे। लेकिन उन्होंने दूसरी जनरेशन में देखा कि दो बैंड्स बन रहे हैं।
और वो दो बैंड किसके थे? एक 14 14 का था, एक 15 14 का था। वहाँ से समझ में आया अच्छा अगर डीएनए, अगर रेप्लिकेशन फुल्ली कंजर्वेटिव होता तो एक ही बैंड बनता, चाहे कितनी भी जनरेशन हम ले लेते। लेकिन सेकेंड जनरेशन में दो बैंड्स का बनना ये प्रूव कर रहा है कि डीएनए रेप्लिकेशन तो भैया सेमी कंजर्वेटिव प्रोसेस है। चलिए अब डिस्कस करते हैं बेटा रेप्लिकेशन को। डीएनए से डीएनए का बनना रेप्लिकेशन कहलाता है। उसमें कौन कौन सी बातों का हमें ध्यान रखना है? सबसे पहले इसमें ओआरआई लगती है बेटा, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। ये वो सीक्वेंस है जहां से डीएनए रेप्लिकेशन शुरू होता है। अब सबसे पहले क्या होता है बेटा, टोपोआइसोमरेज एंजाइम आके डीएनए के जो कॉइलिंग है उसको खोल देता है, मतलब उसमें जो टेंशन है उसको रिमूव कर देता है। फिर उसके बाद हमारा आता है हेलिकेस एंजाइम। हेलिकेस एंजाइम को हम अनवाइंडेज एंजाइम भी कहते हैं। उसका काम होता है हाइड्रोजन बॉन्ड्स को तोड़ना और डीएनए को खोलते चले जाना। लेकिन इसको भर भर के बेटा ये काम करने के लिए एटीपी चाहिए, लेकिन सेल के पास इतना सारा एटीपी एक साथ देने के लिए नहीं होता कि वो सारे हाइड्रोजन बॉन्ड्स को एक बार में ब्रेक कर सके। इसीलिए बनता है बेटा रेप्लिकेशन फॉर्क, इसीलिए बनता है रेप्लिकेशन फॉर्क। कुछ डीएनए तो खुल जाता है और कुछ डीएनए बंद रहता है, क्योंकि सेल बोलता है यार भैया हमारे पास इतनी एनर्जी देने को है नहीं, रुको पहले हमें थोड़ा सा लोन लेने दो, हमें थोड़ी सी इकट्ठी करने दो एनर्जी, तब हम देंगे। तो रेप्लिकेशन फॉर्क बनता है। ठीक बेटा, अब यहाँ पर पिक्चर में हमारा आता है आरएनए प्राइमर। आरएनए प्राइमर ऐसे समझो जैसे मकान बनाने के लिए पहले नींव डालते हैं, ऐसे ही नया डीएनए बनाने के लिए पहले हम आरएनए प्राइमर्स को रखते हैं। तो आरएनए प्राइमर्स को बनाता कौन है? प्राइमेस एंजाइम, जिसके पास आरएनए पॉलीमरेज एक्टिविटी होती है। वो दोनों स्ट्रैंड्स पे आरएनए पॉलीमरेज को रख देता है। ठीक है बेटा, फिर आता है पिक्चर में डीएनए पॉलीमरेज। डीएनए पॉलीमरेज यहाँ पे कौन सा इस्तेमाल होगा? डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज, जो डीएनए के ऊपर डीएनए बनाएगा। और एनसीईआरटी कहती है ये बहुत ही इफेक्टिव एंजाइम है, ये एक सेकंड में 2000 बेस पेयर्स को लगा सकता है। समझ में आ रहा है? यानी कि बहुत कमाल का मजदूर है, ईंटें लगाता जाएगा, बीच में सीमेंट लगाता जाएगा। इसका काम होता है न्यूक्लियोटाइड्स को लगाते जाना और उनके बीच में फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड्स बनाते जाना। अब इमेजिन करो बेटा, एक इमेजिन करना है, पेन पेंसिल तो हमने बहुत इस्तेमाल कर लिया, आपको अपना दिमाग इस्तेमाल करना सीखना है। और जिस दिन आपने अपने दिमाग पे थोड़ा सा लोड डाल के उसको इस्तेमाल किया, उस दिन तो मज़ा ही आ जाएगा। यही तो इस सीरीज की इंपॉर्टेंस है कि आपको अपने दिमाग से चीज़ों को इमेजिन करना है। अब इमेजिन करो एक डीएनए स्ट्रैंड की पोलैरिटी है। पोलैरिटी हम कैसे पढ़ते हैं बेटा? पोलैरिटी हम पढ़ते हैं लेफ्ट टू राइट डायरेक्शन में। तो एक स्ट्रैंड की पोलैरिटी है five prime to three prime और दूसरे स्ट्रैंड की पोलैरिटी है three prime to five prime. बात समझ में आ रही है कैसे पढ़ते हैं पोलैरिटी? Left to right. चलो, तो हमारे पास दो डीएनए के स्ट्रैंड्स हैं, एक five prime to three prime, एक three prime to five prime. जो ऊपर वाला है, जिसको ऊपर वाला नीचे वाला नहीं कहेंगे हम, five prime to three prime या three prime to five prime कहेंगे, क्योंकि डायग्राम में क्या पता उसको उल्टा करके दे दे। तो जिसकी polarity five prime to three prime है जिस स्ट्रैंड की, उस पर आरएनए प्राइमर रखा हुआ है। ऐसे ही कहाँ रखा हुआ है? पीछे की तरफ। हम ऐसे इमेजिन करो रेप्लिकेशन फॉर्क बना हुआ है बेटा, रेप्लिकेशन फॉर्क बना हुआ है, वो आधा खुला हुआ है और आधे खुले हुए में जो ऊपर वाला स्ट्रैंड है वो five prime to three prime है और उसमें थ्री प्राइम एंड की तरफ आरएनए प्राइमर लगा हुआ है, ठीक है। फिर ऐसे ही नीचे वाला जो स्ट्रैंड है जिसकी polarity three prime to five prime है, उस पर भी थ्री प्राइम एंड पर आरएनए प्राइमर लगा हुआ है। इसके ऊपर अब डीएनए पॉलीमरेज आएगा बेटा और फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड लगाता जाएगा, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बनाता जाएगा और डीएनए बनता चला जाएगा, राइट। अब यहाँ पे ध्यान रखना, ये एनसीईआरटी की बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि जो अपने डीएनटीपी होते हैं, डीएनटीपी क्या होते हैं बेटा? चार्ज्ड न्यूक्लियोटाइड्स। चार्ज्ड न्यूक्लियोटाइड का मतलब ऐसा न्यूक्लियोटाइड जिसके फाइव प्राइम एंड पर तीन फॉस्फेट हैं, थ्री फॉस्फेट्स, जैसे DATP, deoxy adenosine triphosphate, DTTP, DCTP, DGTP, ये सारे अपने क्या हैं? These are deoxy triphos deoxy nucleotide triphosphates. ध्यान से सुनो फिर से, डीऑक्सी न्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट्स, ये ईंटें हैं जिनको लगा लगा के जिनके बीच में डीएनए पॉलीमरेज सीमेंट लगाएगा। यही ईंटें ड्यूअल पर्पस सर्व करती हैं, ये सबस्ट्रेट की तरह भी बिहेव करती हैं, मतलब ये जाके डीएनए में लगेंगी भी और ये एनर्जी भी प्रोवाइड करते हैं बेटा। ये डीएटीपी आएगा तो डीएटीपी की फॉर्म में, लेकिन जब ये डीएनए के अंदर लग रहा होगा ना बेटा, नए डीएनए के अंदर जब ये फंस रहा होगा तो इसके दो फॉस्फेट रिलीज हो जाते हैं, यानी कि ये मोनोफॉस्फेट फॉर्म में डीएनए में फिट होता है और जब ये इसके दो फॉस्फेट रिलीज होंगे इनको इस्तेमाल करेगा डीएनए पॉलीमरेज, यानी कि जो हमारे डीऑक्सी न्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट हैं वो ड्यूअल पर्पस सर्व करते हैं, माने कि वो एज सबस्ट्रेट भी बिहेव करेंगे और वो एनर्जी भी प्रोवाइड करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है और नीट पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है बेटा। तो डीएनए पॉलीमरेज बनाता चला जाएगा। अब जो ऊपर वाला हमारा स्ट्रैंड था five prime to three prime, उसमें जो डीएनए बन रहा था, उसमें जो डीएनए बन रहा था उसके ऊपर, उसको हम कहते हैं लैगिंग स्ट्रैंड, क्योंकि वो एक बार में नहीं बनता। क्यों नहीं बनता? क्योंकि डीएनए पॉलीमरेज जो है बेटा वो सिर्फ नया डीएनए एक ही दिशा में बना सकता है, five prime to three prime दिशा में, और ऊपर वाले में दिक्कत आती है। लेकिन जिस डीएनए स्ट्रैंड की polarity three prime to five prime थी, उसके ऊपर जो स्ट्रैंड बन रहा था वो लैगिंग स्ट्रैंड है, क्योंकि वो कंटिन्यूअसली एक ही बार में बन जाता है। तो लीडिंग स्ट्रैंड के लिए बेटा हमें कई सारे प्राइम, ये सिर्फ एक ही प्राइमर देना पड़ता है, लेकिन लैगिंग स्ट्रैंड के लिए हमें बार-बार नए-नए प्राइमर डालने पड़ते हैं। इसीलिए हम कहते हैं कि रेप्लिकेशन का जो प्रोसेस है वो सेमी डिसकंटिन्यूअस भी होता है। एक स्ट्रैंड कंटिन्यूअसली सिंथेसाइज होता है, दूसरा स्ट्रैंड डिसकंटिन्यूअसली सिंथेसाइज होता है, राइट। जो लैगिंग स्ट्रैंड है वो थोड़ा-थोड़ा करके टुकड़ों में बनता है, जिनको हम ओकाजाकी फ्रैगमेंट्स कहते हैं, जो बाद में जाके डीएनए लाइगेज उनको जोड़ता है।
तो इस तरह करके पूरा डीएनए दोनों स्ट्रैंड्स पर बन जाएगा। तो अल्टीमेटली क्या होगा बेटा, अल्टीमेटली जो हमारा डीएनए पॉलीमरेज वन होता है वो रिपेयरिंग करता है, आरएनए प्राइमर्स को हटा देता है, गैप को फिल कर देता है, अल्टीमेटली डीएनए लाइगेज सबको सील कर देते हैं और एक डीएनए से दो डीएनए बनकर तैयार हो जाते हैं। So this is replication. Okay, चलिए अब बेटा एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखनी है कि डीएनए रेप्लिकेशन आपका एस फेज के दौरान होता है सेल साइकिल में, लेकिन बैक्टीरिया में इस तरह की कोई फेजेस नहीं होती हैं, वहाँ तो बाइनरी फिजन में सीधा डीएनए रेप्लिकेट करता है with the help of mesosome. अब यहाँ पे बीच में एक छोटा सा टॉपिक छूट गया मुझसे, जल्दी जल्दी बताते बताते मैं बता देती हूँ, that is central dogma. Central dogma कहता है कि डीएनए से इंफॉर्मेशन आरएनए को जाती है, आरएनए से फिर प्रोटीन को जाती है। ठीक, एक रह गया डीएनए पैकेजिंग। प्रोकैरियोट्स के केस में डीएनए पैकेजिंग बहुत आसान है क्योंकि वहां पे जो लेंथ है इसकी आपके डीएनए की वो बहुत कम है, 1.36 मिलीमीटर है, मिलीमीटर बहुत कम है। तो वहां पे हिस्टोन प्रोटीन्स तो नहीं होते, लेकिन दूसरी तरह के प्रोटीन्स होते हैं पॉलीअमाइंस, जो डीएनए पैकेजिंग में मदद करते हैं। लेकिन वहीं बेटा यूकैरियोट्स में डीएनए की लेंथ बहुत ज़्यादा होती है, 2.2 मीटर होती है, और इसको पैकेज करने के लिए स्पेशल प्रोटीन्स पिक्चर में आते हैं, हिस्टोन प्रोटीन्स, जो कि पॉजिटिवली चार्ज्ड होते हैं, बेसिक प्रोटीन्स होते हैं और उनमें भर भर के लाइसिन और आर्जिनिन होता है। वो टोटल पांच तरह के होते हैं, H one, H two, H two A, H two B, H three और एच फोर, पांच तरह के होते हैं, जिनमें से चार तरह के जो हिस्टोन प्रोटीन्स हैं वो मिलकर एक बॉल लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं, जिसको हम कहते हैं हिस्टोन ऑक्टामर या एनयू बॉडी। आप ऐसे समझो कि वो ऐसी रील है जिसके ऊपर हमें डीएनए को लपेटना है। तो जो ये बॉल बनकर तैयार हुई है इसमें H1 का कोई पार्टिसिपेशन नहीं होता। दो मॉलिक्यूल H2A के, दो H2B के, दो H3 के, दो H4 के, तो टोटल आठ मॉलिक्यूल हिस्टोन प्रोटीन्स के मिलकर ये बॉल बनाते हैं। H1 इसमें पार्टिसिपेट नहीं करता। इस बॉल के ऊपर जब हम डीएनए को लपेटना शुरू करते हैं तो इस बॉल पर कितना डीएनए हम लपेट पाते हैं? 200 बेस पेयर। ध्यान रखना, 200 बेस पेयर। और फिर हम दूसरी बॉल लेकर आते हैं, फिर दूसरी बॉल पे लपेटते हैं। तो ऐसे बहुत सारी बॉल होती हैं जिनके ऊपर हम डीएनए लपेटते जाते हैं और इस स्ट्रक्चर को हम कहते हैं न्यूक्लियोसोम। और जब हम न्यूक्लियोसोम को माइक्रोस्कोप में देखते हैं तो ऐसा लगता है जैसे कि एक स्ट्रिंग के ऊपर बीड्स लगा दी हो। ओके, तो ये क्वेश्चन बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है। न्यूक्लियोसोम क्या होता है? आप बोलोगे nucleosome is equal to DNA, DNA wrapped DNA plus the histone octamer. बीच में छोटा सा झोल भी आ जाता है, उसको हम लिंकर डीएनए कह देते हैं, पर वो आप छोड़ो, आप बस इतना सोचो कि एक न्यूक्लियोसोम के अंदर कितने बेस पेयर कवर होते हैं, 200 बेस पेयर्स ऑफ डीएनए। ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट बन जाता है। चलिए, ये थोड़ा सा छूट गया था, अब आगे चलते हैं। अब चलते हैं बेटा ट्रांसक्रिप्शन के प्रोसेस पर। ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस क्या हो गया? डीएनए के ऊपर आरएनए बनना। लेकिन यहाँ पे ध्यान देना है बेटा कि डीएनए के ऊपर हर तरह के आरएनए के बनने को हम ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं, चाहे वो टीआरएनए हो, चाहे वो एमआरएनए हो, चाहे वो आरआरएनए हो। अब ध्यान देना, एनसीईआरटी का पॉइंट है, इंपॉर्टेंट है।
डीएनए का वो हिस्सा जिसके ऊपर टीआरएनए या आरआरएनए बनेगा, उसको हम सिंपली जीन कहते हैं। लेकिन डीएनए का वो हिस्सा जिसके ऊपर अल्टीमेटली एमआरएनए बनेगा और फिर उसके ऊपर अल्टीमेटली पॉलीपेप्टाइड चेन बनेगी, यानी कि प्रोटीन चेन बनेगी, उसको हम सिस्ट्रॉन कहते हैं, सिस्ट्रॉन। राइट? तो डीएनए का वो हिस्सा जिसपे टीआरएनए आरआरएनए बनना है वो जीन है, जिस जिसपे एमआरएनए बनना है वो सिस्ट्रॉन है। क्लियर है? पूरी की पूरी लेंथ ऑफ डीएनए एक बार में ट्रांसक्रिप्शन में नहीं जाती, सिर्फ उतना हिस्सा जितने को हमें एक्सप्रेस करना है वो ट्रांसक्रिप्शन में जाता है। ट्रांसक्रिप्शन के दौरान डीएनए के दोनों स्ट्रैंड पार्टिसिपेट नहीं करते, सिर्फ three prime to five prime polarity वाला स्ट्रैंड पार्टिसिपेट करता है, जिसको हम टेम्पलेट स्ट्रैंड कहते हैं। और जिसकी पोलैरिटी फाइव प्राइम टू, कैसे पढ़ते हैं पोलैरिटी? लेफ्ट टू राइट, जिसकी polarity five prime to three prime होती है वो पार्टिसिपेट नहीं करता, उसको हम कोडिंग स्ट्रैंड कहते हैं। अब ध्यान देना है, ये जो कोडिंग स्ट्रैंड होता है ये हमारा रेफरेंस पॉइंट होता है। जैसे फिजिक्स में हम फ्रेम ऑफ रेफरेंस लेकर उसी के हिसाब से सारी बातों को समझाते हैं, ऐसे ही कोडिंग स्ट्रैंड यहाँ पर फ्रेम ऑफ रेफरेंस होता है। जो हमारा सिस्ट्रॉन होता है, ट्रांसक्रिप्शन यूनिट होती है, उसको हम तीन भागों में बांटते हैं, प्रमोटर, स्ट्रक्चरल जीन और terminator. Promoter according to coding strand, क्योंकि कोडिंग स्ट्रैंड को हम एज फ्रेम ऑफ रेफरेंस ले रहे हैं। कोडिंग स्ट्रैंड के मुताबिक प्रमोटर थ्री ये फाइव प्राइम एंड की तरफ होता है, यानी कि अपस्ट्रीम होता है, और टर्मिनेटर थ्री प्राइम एंड की तरफ होता है, माने कि डाउन स्ट्रीम होता है। प्रमोटर वो जगह है जिसको आरएनए पॉलीमरेज पहचानता है और वहां आकर लग जाता है, और टर्मिनेटर वो साइट है जहां पर ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस रुक जाता है, और स्ट्रक्चरल जीन वो पॉइंट, वो जगह है जो वाकई में कोड कर रही होती है। ओके, चलो अब ट्रांसक्रिप्शन के प्रोसेस को शुरू करते हैं। यहां पर पिक्चर में आता है RNA polymerase enzyme. RNA polymerase enzyme आपके सिलेबस में प्रोकैरियोट्स के केस में डिस्क्रिप्शन है। तो यहाँ पे आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम सबसे पहले जुड़ता है सिग्मा फैक्टर के साथ। सिग्मा फैक्टर जो कि एक को फैक्टर है जो इस प्रोसेस को शुरू करवाता है। तो सिग्मा फैक्टर प्रमोटर साइट को पहचान के आरएनए पॉलीमरेज को प्रमोटर साइट पे लगवा देता है। फिर जो सिग्मा फैक्टर है बाद में अलग हो जाता है प्रोसेस को शुरू करके। फिर जो आरएनए पॉलीमरेज है वो आगे इलोंगेशन का काम संभालता है और नया आरएनए बनाता चलता है। आरएनए पॉलीमरेज भी five prime to three prime direction में ही सिर्फ काम करता है। और ध्यान रखना है बेटा, जिस दौरान ट्रांसक्रिप्शन हो रहा होता है डीएनए के दो स्ट्रैंड्स के बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड्स को तोड़ा जाता है, क्योंकि तभी आरएनए बनेगा। लेकिन यहाँ ये काम हेलिकेज नहीं करता। ट्रांसक्रिप्शन के दौरान हाइड्रोजन बॉन्ड्स को तोड़ने का काम आरएनए पॉलीमरेज खुद ही करता है। एनसीईआरटी की लाइन है, इंपॉर्टेंट है, नीट में आया हुआ क्वेश्चन है। चलिए फिर उसके बाद हाइड्रोजन बॉन्ड्स टूट गए, नया आरएनए बन गया। फिर आई रास्ते में टर्मिनेटर साइट, यानी कि प्रोसेस को रोकना है। तो पिक्चर में आया rho factor. Rho factor RNA polymerase के साथ आके जुड़ जाता है और बोलता है बस भैया रोक दो, काम खत्म। तो काम रुक जाता है। काम जैसे ही रुकता है तो जो अपना नया एमआरएनए है वो तो अलग निकल जाता है। डीएनए का वो हिस्सा जिसके ऊपर ट्रांसक्रिप्शन चल रहा था वो वापस से डबल स्ट्रैंड बना के वैसा ही हो जाता है।
अब आरएनए पॉलीमरेज अलग निकल जाता है। अब यहाँ पे बेटा जो ये नया नया ताज़ा ताज़ा हमारा एमआरएनए बना है, प्रोकैरियोट्स के केस में ये साइटोप्लाज्म में ही है, लेकिन यूकैरियोट्स के केस में ये ताज़ा ताज़ा जो आरएनए बना है, हम इसको एमआरएनए नहीं कहते, हम इसको एचएनआरएनए कहते हैं, हेट्रोजीनस न्यूक्लियर आरएनए, या जिसको दूसरे शब्दों में हम प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट भी कहते हैं। ये जो प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट है बेटा, ये अभी ट्रांसलेशन के लिए तैयार नहीं है, नहीं है, ध्यान से सुनना। तो इसके साथ हमें कुछ बदलाव करने पड़ते हैं जिनको हम कहते हैं पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल मॉडिफिकेशंस या आरएनए प्रोसेसिंग या आरएनए मैच्योरेशन। तो सबसे पहले हम आरएनए मैच्योरेशन में क्या करते हैं, ये जो हमारा एचएनआरएनए है इसके फाइव प्राइम एंड पर हम कैप मॉलिक्यूल लगाते हैं। कैप मॉलिक्यूल क्या होता है, ध्यान से सुनना बेटा, seven methyl guanosine triphosphate, seven methyl guanosine triphosphate, ये कैपिंग हो गई। फिर थ्री प्राइम एंड पर हम बहुत सारे एडिनाइलिक एसिड या एडिनाइलेट या आप कह सकते हो एडिनाइन न्यूक्लियोटाइड्स को लगा देते हैं, 200 से 300, इसको कहते हैं पॉली ए टेल। हम एक पूंछ लगा देते हैं थ्री प्राइम एंड पर जिसमें बहुत सारे एडिनाइन न्यूक्लियोटाइड्स हैं। और बेटा बीच में जो हमारा H N R N A बनके तैयार हुआ है उसके पास कुछ सीक्वेंस होती हैं जिनको हम कहते हैं इंट्रॉन्स। इंट्रॉन्स ऐसी सीक्वेंस होती हैं जो जीन्स के बीच बीच में छ, छ, जो है फंसी हुई होती हैं और वो अनवांटेड होती हैं, हमें उनको निकालना है। तो इंट्रॉन्स के रिमूवल को हम कहते हैं स्प्लाइसिंग, और यहाँ पर हेल्प करता है हमारा S N R N A, small nuclear R N A, जो कि कुछ प्रोटीन के साथ जुड़कर बन जाता है स्नर्प। ये स्नर्प क्या करता है, इंट्रॉन्स को कैंची की तरह काटता है, स्प्लाइसियोसोम बनाता है और इंट्रॉन्स को वहां से लेकर चला जाता है। तो अल्टीमेटली हमारे पास जो ये आरएनए बनकर तैयार होता है, जिसके फाइव प्राइम एंड पर कैप मॉलिक्यूल है, थ्री प्राइम एंड पर पॉली ए टेल है और बीच में इंट्रॉन्स नहीं सिर्फ एक्सॉन्स हैं, इसको अब हम फाइनली कह सकते हैं एमआरएनए। और इस एमआरएनए को अब ट्रांसफर किया जाता है साइटोप्लाज्म में, यानी कि जो हमारा पीटीएम चल रहा था वो न्यूक्लियस के अंदर चल रहा था और अब ये तैयार हो जाता है साइटोप्लाज्म में जाने के लिए और ट्रांसलेशन करने के लिए। तो पीटीएम्स बेटा प्रोकैरियोट्स में नहीं होते, क्योंकि बैक्टीरिया में तो सब कुछ एक ही जगह होता है साइटोप्लाज्म में, लेकिन यूकैरियोट्स के केस में रेप्लिकेशन और ट्रांसक्रिप्शन तो होता है न्यूक्लियस के अंदर, पर ट्रांसलेशन होता है साइटोप्लाज्म में। तो एच एन आर एन ए का एम आर एन ए बनना कहलाता है पीटीएम, जो सिर्फ यूकैरियोट्स में न्यूक्लियस के अंदर होता है।
अब यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट और आते हैं, एक है पॉलीसिस्ट्रॉन और एक है मोनोसिस्ट्रॉन। पॉलीसिस्ट्रॉन ऐसा एमआरएनए होता है बेटा, या ऐसा डीएनए सीक्वेंस होती है जिसके ऊपर एक से ज़्यादा प्रोटीन बनाने की इंफॉर्मेशन होती है, जो कि प्रोकैरियोट्स में देखने को मिलता है। लेकिन मोनोसिस्ट्रॉन ऐसा आरएनए का या डीएनए का सीक्वेंस है जिसके ऊपर सिर्फ एक ही प्रोटीन को बनाने की सीक्वेंस होती है और वो अक्सर आपको यूकैरियोट्स में देखने को मिलता है। फिर एनसीईआरटी में एक और बात का जिक्र हुआ है, स्प्लिट जीन क्या होती है। बेटा स्प्लिट जीन सिर्फ और सिर्फ यूकैरियोट्स में देखने को मिलती है। मैंने अभी आपको बताया कि यूकैरियोट्स के केस में जो जीन होती है उसके बीच-बीच में कुछ अनवांटेड सीक्वेंस आकर फंस जाती हैं, जिनको हम इंट्रॉन्स कहते हैं। उनको अगर हम हटा देंगे तो हमारी जीन पूरी कंटिन्यूअस हो जाएगी। यानी कि यूकैरियोट्स के केस में जीन टूटी हुई होती है, जिसको हम स्प्लिट जीन कहते हैं, क्योंकि बीच-बीच में इंट्रॉन्स आकर फंस गए हैं। ओके, और स्प्लिट जीन अरेंजमेंट दिखाता है एंशिएंट फीचर ऑफ जीनोम, पुराना फीचर दिखाता है जीनोम का। ये एनसीईआरटी की इंपॉर्टेंट लाइन है। चलिए अब बेटा एक बात और कि प्रोकैरियोट्स में आरएनए पॉलीमरेज सिर्फ और सिर्फ एक ही तरह का होता है, लेकिन यूकैरियोट्स में आरएनए पॉलीमरेज तीन तरीके का होता है, वन, टू और थ्री। आरएनए पॉलीमरेज वन जो होता है वो आपका बनाता है 5.8 एस आर आर एन ए और 28 एस आर आर एन ए। जो आपका आरएनए पॉलीमरेज टू होता है वो बनाता है एच एन आर एन ए, जो अल्टीमेटली एम आर एन ए में बदल जाता है। और आरएनए पॉलीमरेज थ्री बनाता है ट्रांसफर आरएनए और five S R R N A और स्मॉल न्यूक्लियर आरएनए। ओके, अब देखते हैं टाइप्स ऑफ आरएनए। आरएनए तीन तरह के हैं, एमआरएनए, टीआरएनए, आरआरएनए। एमआरएनए सबसे लॉन्गेस्ट होता है लेंथ में, सबसे ज्यादा न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं। आरआरएनए उससे छोटा, टीआरएनए सबसे छोटा। एमआरएनए जो होता है वो सबसे कम स्टेबल होता है। जैसे ही ट्रांसक्रिप्शन खत्म, जैसे ही ट्रांसलेशन सॉरी खत्म, एमआरएनए भगवान को प्यारा हो जाता है। सबसे स्टेबल होता है आरआरएनए। एमआरएनए को मैसेंजर आरएनए कहते हैं क्योंकि उसका रोल होता है डीएनए से इंफॉर्मेशन को आगे प्रोटीन को ट्रांसफर करना। आरआरएनए बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, इसको ध्यान से सुनना। जो हमारा राइबोसोमल आरएनए होता है उसके दो रोल होते हैं, पहला कैटालिटिक रोल, दूसरा स्ट्रक्चरल रोल। स्ट्रक्चरल रोल मतलब वो कोई स्ट्रक्चर बनाने में हेल्प कर रहा है, और वो स्ट्रक्चर कौन है? राइबोसोम। और दूसरा कैटालिटिकल रोल, यानी कि वो एंजाइम की तरह भी बिहेव कर सकता है। इसको ध्यान से सुनना बेटा। 23 S R R N A prokaryotes के केस में पेप्टाइडल ट्रांसफरेज की तरह बिहेव करता है, और यूकैरियोट्स के केस में 28 S R R N A peptidyl transferase की तरह बिहेव करता है। This is catalytical role. tRNA को हम अडेप्टर मॉलिक्यूल कहते हैं, उसका काम होता है ट्रांसक्रिप्शन के दौरान अमीनो एसिड्स को कैरी करना।
अब एनसीईआरटी में टीआरएनए के ऊपर पूरा एक पैराग्राफ है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। जब बेटा वॉटसन और क्रिक मॉडल आ गया, राइट, रेप्लिकेशन वगैरह सब कुछ क्लियर हो गया, जेनेटिक कोड वगैरह पे बातचीत चल रही थी, तो उस समय फ्रांसिस क्रिक ने यह बताया कि भाई कोई ना कोई तो ऐसा मॉलिक्यूल होगा जो एक हाथ पे तो जेनेटिक कोड को समझेगा, डीएनए पर लिखी हुई भाषा को समझेगा और दूसरे हाथ पे उसको समझ के अमीनो एसिड को कैरी करेगा। तो बेटा पहले टीआरएनए को सिर्फ हम एसआरएनए कहते थे, यानी कि सॉल्यूबल आरएनए कह देते थे, लेकिन बाद में फ्रांसिस क्रिक ने बताया कि भैया ये अडाप्टर मॉलिक्यूल है। अडाप्टर मॉलिक्यूल का मतलब है कि ये एक हाथ पे तो जेनेटिक कोड को समझता है और दूसरे हाथ पे उसके हिसाब से अमीनो एसिड्स को कैरी करता है ट्रांसलेशन के दौरान। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके टू डी मॉडल को हम कहते हैं क्लोवर लीफ मॉडल, जो कि दिया था अपने हॉले साहब ने। वो कहता है कि इस टीआरएनए के दो इंपॉर्टेंट सिरे हैं। एक सिरे को हम कहते हैं एंटीकोडॉन लूप, और उस एंटीकोडॉन लूप पर आकर जुड़ता है एमआरएनए, और जो दूसरा इसका सिरा होता है, दूसरा जो एंड होता है, उसको हम थ्री प्राइम एंड कहते हैं, जहां पर अमीनो एसिड आकर बाइंड करता है। और इस पर एक होता है टी साइसी लूप, जिस पर राइबोसोम आकर बाइंड करता है, और इसी पर एक और लूप होता है जिस पर अमीनो एसाइल सिंथेटेस एंजाइम आकर बाइंड करता है। यानी कि टीआरएनए एक ऐसा दोस्त है जो सारे के सारे सर्किल को जोड़ के रखता है। ये अपने आप से सबको जोड़ के रखता है। अपने एंटीकोडॉन लूप से एमआरएनए को जोड़ कर रखता है, अपने टी साइसी लूप से आरआरएनए यानी कि राइबोसोम को जोड़ कर रखता है, अपने डीएचयू लूप से एंजाइम को जोड़कर रखता है और अपने थ्री प्राइम एंड से अमीनो एसिड को जोड़कर रखता है। तो बड़ा कमाल का मॉलिक्यूल है। अब बात करते हैं जेनेटिक कोड। जेनेटिक कोड का मतलब है कि डीएनए पर कोई ना कोई भाषा लिखी हुई है जिसको हम जेनेटिक कोड कहते हैं, और उस भाषा की खास बात यह है कि उसमें सिर्फ और सिर्फ चार शब्द होते हैं, ए टी जी सी और आरएनए पर ए यू जी सी। अब इस भाषा की खास बात यह है कि इस भाषा में सारे शब्द, सारे वर्ड्स में सिर्फ तीन ही लेटर्स आ सकते हैं, राइट। तो इस भाषा में सिर्फ चार ही लेटर्स हैं, ए टी जी सी या ए यू जी सी, और वो मिलकर जो है 64 टाइप के वर्ड्स फॉर्म करते हैं जिनको हम कहते हैं कोडॉन। एक कोडॉन में तीन बेसेस आते हैं, यानी कि एक कोडॉन तीन बेसेस का ट्रिपलेट होता है जो किसी ना किसी अमीनो एसिड के लिए कोड कर रहा होता है। तो अगर हमें ये समझ में आ जाए कि डीएनए के ऊपर जो ये 64 कोडॉन्स हैं ये कौन-कौन से अमीनो एसिड के लिए कोड कर रहे हैं, तो हम जेनेटिक कोड को क्रैक कर देंगे।
अब जेनेटिक कोड को क्रैक करने के लिए सबसे पहला जो काम आया वो आया नीरनबर्ग और खुराना, ये सॉरी मैथई का। तो नीरनबर्ग और मैथई साहब ने क्या किया, एक बड़ा स्पेशल एंजाइम पकड़ा जिसको हम कहते हैं सेवेरो ओकोआ एंजाइम। ये बहुत ही खास एंजाइम है जिसको हम दूसरे शब्दों में फॉस्फो, ये पॉलीन्यूक्लियोटाइड फॉस्फोराइलेस एंजाइम भी कहते हैं। इसकी खास बात यह है कि ये बिना डीएनए की मदद से आरएनए बना सकता है लैब कंडीशंस में, यानी कि ये डीएनए इंडिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज है। डीएनए इंडिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज, बिना डीएनए की मदद से आरएनए पॉलीमर जो है आरएनए बना सकता है। तो नीरनबर्ग और मेथई ने सबसे पहला सिंथेटिक एमआरएनए बनवाया लैब कंडीशंस में, जिसमें सिर्फ यू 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 था। और फिर जब इस एमआरएनए के ऊपर उन्होंने ट्रांसलेशन करवाया तो देखा ओहो यू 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 का मतलब तो फिनाइल एलेनाइन है, राइट। तो नीरनबर्ग और मेथई ने सिर्फ होमोपॉलीमर्स का इस्तेमाल करके जेनेटिक कोड को जो है बताया कि यू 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 का मतलब फिनाइल एलेनाइन होता है। फिर आए हमारे हरगोबिंद सिंह खुराना साहब, उन्होंने होमोपॉलीमर्स का भी इस्तेमाल किया और कोपॉलीमर्स का भी इस्तेमाल किया और बताया कि भैया बहुत सारे शब्दों का उन्होंने बता दिया, यू सी यू का मतलब क्या होता है, सीरीन, सी यू सी का मतलब लाइसिन, ये उन्होंने सब बता दिया। तो इस तरह से हमें पता चला कि डीएनए पर टोटल 64 कोडॉन्स होते हैं, जिसमें से 61 कोडॉन तो अमीनो एसिड के लिए कोड करते हैं, लेकिन तीन कोडॉन कोड नहीं करते जिनको हम स्टॉप कोडॉन कहते हैं, राइट। और ये 61 कोडॉन 20 तरह के अमीनो एसिड्स के लिए कोड करते हैं। चलो भैया, अब जेनेटिक कोड की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या-क्या होती हैं। सबसे पहले तो उसका ट्रिपलेट नेचर होता है, मतलब जितने भी कोडॉन होते हैं उनमें तीन-तीन बेसिस होते हैं, तो ट्रिपलेट नेचर रखता है। फिर अपना जो जेनेटिक कोड होता है बेटा वो डीजनरेट होता है। डीजनरेट कहने का मतलब कि अमीनो एसिड तो है 20 और कोडॉन्स हैं 61। इसका मतलब इस भाषा में बहुत सारे पर्यायवाची हैं, सिनोनिम्स हैं। मतलब एक अमीनो एसिड बहुत सारे कोडॉन से कोड हो रहा है। जैसे आर्जिनिन, आर्जिनिन कोड होता है 6 कोडॉन से। आर्जिनिन हो गया आपका, सीरीन हो गया, they are coded by 6 codons. बहुत सारे अमीनो एसिड 4 कोडॉन से कोड होते हैं, कुछ 3 से कोड होते हैं, कुछ 2 से कोड होते हैं। तो ये सारे डीजनरेट अमाइनो एसिड्स हैं। लेकिन यहाँ पर दो एक्सेप्शन हैं, आपका मीथियोनिन और ट्रिप्टोफैन। ये दोनों के दोनों अमीनो एसिड नॉन डीजनरेट हैं because they are coded only by one codon. Okay, they are coded only by one codon. चलिए फिर इसके बाद जो जेनेटिक कोड होता है वो यूनिवर्सल होता है, माने जो बैक्टीरिया में, सपोज बैक्टीरिया में यू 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 फिनाइल एलेनाइन के लिए कोड कर रहा है तो भैया पृथ्वी पर प्रेजेंट हर एक ऑर्गेनिज्म में वो सेम रहेगा। मतलब, अ, कोडॉन्स चेंज नहीं होते ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिज्म, वो सेम अमीनो एसिड के लिए कोड करते हैं इन ऑल द ऑर्गेनिजम्स। लेकिन इसमें भी एक एक्सेप्शन है बेटा, माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए।
ईस्ट के अंदर और कुछ जो हैं इन्वर्टिब्रेट्स या वर्टिब्रेट्स भी ऐसे हैं जिनके माइटोकॉन्ड्रिया के डीएनए के अंदर जो यूजीए होता है वो ट्रिप्टोफैन के लिए कोड करता है। अदरवाइज यूजीए हमेशा एक स्टॉप कोडॉन होता है, यूजीए हमेशा एक स्टॉप कोडॉन होता है, बट माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए के अंदर वो कोड करता है ट्रिप्टोफैन के लिए। बस ये एक एक्सेप्शन है, वरना सारे जो आपके ये हैं कोडॉन्स हैं वो हर एक ऑर्गेनिज्म में सेम अमीनो एसिड के लिए कोड करते हैं, राइट। चलिए फिर इसके बाद एयूजी जो कि इनिशिएशन कोडॉन होता है, जहां से ट्रांसलेशन शुरू होता है, उसका ड्यूअल पर्पस होता है, वो एक साथ दो पर्पस सॉल्व करता है बेटा। एक तो वो एक इनिशिएशन कोडॉन की तरह बिहेव करता है और दूसरा वो मीथियोनिन के लिए कोड करता है। ये क्वेश्चन डायरेक्ट आ सकता है। फिर उसके बाद बेटा स्टॉप कोडॉन्स तीन होते हैं, U A A, U G E, U U A A, U G A, U A G, ochre, amber, opal, ये तीनों स्टॉप कोडॉन्स हैं। चलिए अब शुरू करते हैं ट्रांसलेशन के प्रोसेस को। एमआरएनए के ऊपर प्रोटीन का बनना ट्रांसलेशन कहलाता है, राइट। इसमें हम शुरू करते हैं सबसे पहले बेटा कि किस तरह से प्रोसेस शुरू होगा। सबसे पहले हम क्या करते हैं बेटा, अपने एट जो अपने अमीनो एसिड्स हैं उनको चार्ज करते हैं। अमीनो एसिड्स को चार्ज कैसे करते हैं? उनको एटीपी देकर। अमीनो एसिड्स को एटीपी देकर हम उन्हें चार्ज कर देते हैं। फिर हम उस चार्ज्ड अमीनो एसिड को टीआरएनए के थ्री प्राइम एंड पर लगा देते हैं with the help of enzyme amino acyl synthetase. और ये जो टीआरएनए बनकर तैयार होता है जिसके थ्री प्राइम एंड पर चार्ज्ड अमीनो एसिड लगा हुआ है, इसको हम कहते हैं अमाइनो असाइल टीआरएनए या चार्ज्ड टीआरएनए। तो सबसे पहले हमने अपने टीआरएनए को चार्ज कर लिया। फिर हम क्या करते हैं, एमआरएनए के ऊपर जो राइबो, आप जानते हो राइबोसोम की दो यूनिट्स होती हैं बेटा, एक स्मॉल एक लार्ज, है ना। प्रोकैरियोट्स के केस में स्मॉल होती है थर्टी एस और लार्ज होती है फिफ्टी एस। यूकैरियोट्स के केस में फोर्टी सिक्सटी होता है। तो सबसे पहले क्या होता है बेटा, जो हमारा एमआरएनए है उस पर आकर लगती है स्मॉलर यूनिट ऑफ राइबोसोम, जो प्रोकैरियोट्स के केस में थर्टी एस होगी, यूकैरियोट्स के केस में फोर्टी एस होगी। फिर आकर लगता है चार्ज्ड टीआरएनए, चार्ज्ड टीआरएनए, सबसे पहला tRNA, first amino acyl tRNA, जो कौन से अमीनो एसिड को कैरी करता है, मीथियोनिन को। प्रोकैरियोट्स के केस में फॉर्मिल मीथियोनिन को। और फिर तीसरे नंबर पर आकर लगता है लार्जर सब यूनिट ऑफ राइबोसोम। सब आकर लग गए। एमआरएनए के ऊपर पहले स्मॉलर सब यूनिट ऑफ राइबोसोम लगी, फिर सबसे पहला टीआरएनए लगा आकर जो कि क्या कैरी कर रहा है, मीथियोनिन को, और फिर लार्जर सब यूनिट ऑफ राइबोसोम लगी। ठीक, ये इनिशिएशन हो गया। अब हमें प्रोटीन बनाना शुरू करना है, इसको हम इलोंगेशन कहते हैं, राइट। अब इसके लिए हमें क्या करना होता है बेटा, हमें पहले राइबोसोम को खिसकाना पड़ेगा एमआरएनए के ऊपर। तो जब हम राइबोसोम को खिसकाएँगे तो वहाँ पे एक जीटीपी का खर्चा होगा, और फिर जब हम राइबोसोम को एमआरएनए के ऊपर खिसका देंगे तो पिक्चर में एक नया कोडॉन आ जाएगा। फिर उस नए कोडॉन के लिए हम एक नया टीआरएनए लेकर आएँगे, तो ट्रांसफर ऑफ न्यू टीआरएनए। अब ये नया टीआरएनए जैसे ही बड़े राइबोसोम, जो लार्जर सब यूनिट ऑफ राइबोसोम थी, उसके अंदर एंट्री लेगा, तो जो पुराना टीआरएनए था वो नए टीआरएनए को अपना अमाइनो एसिड देकर वहाँ से निकल जाएगा। यानी कि अब नए टीआरएनए के पास दो अमीनो एसिड्स हैं और उन दोनों अमीनो एसिड के बीच में बना दिया जाएगा पेप्टाइड बॉन्ड। और ये पेप्टाइड बॉन्ड बनाता है एक स्पेशल एंजाइम जिसको हम कहते हैं पेप्टाइडिल ट्रांसफरेस, जो कि और कोई नहीं बल्कि आर आर एन ए ही होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। प्रोकैरियोट्स में ये 23 S R R N A होता है और यूकैरियोट्स में ये 28 S R R N A होता है बेटा, ठीक है। तो ऐसे राइबोसोम एमआरएनए पर खिसकते जाएँगे, नए नए टीआरएनए आते जाएँगे, पुराने निकलते जाएँगे, प्रोटीन चेन लंबी होती जाएगी। अल्टीमेटली रास्ते में आएगा टर्मिनेशन कोडॉन, और जैसे ही टर्मिनेशन कोडॉन आएगा बेटा, दोनों राइबोसोम की सब यूनिट अलग कर दी जाएँगी और यहाँ पिक्चर में आते हैं रिलीज फैक्टर्स। ये रिलीज फैक्टर्स जो हमारी प्रोटीन चेन है पूरी की पूरी, उसको रिलीज करवा देते हैं। राइबोसोम की दोनों सब यूनिट अलग निकल जाती हैं, एमआरएनए तुरंत भगवान को प्यारा हो जाता है, खत्म हो जाता है, डीजनरेट हो जाता है। ठीक बेटा, तो इस तरह से हमारा प्रोटीन बनकर तैयार हो गया। फिर यहाँ पर हमारे कुछ और स्पेशल रीजन्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं यूटीआर्स, अनट्रांसलेटेड रीजन्स। मतलब जो हमारा एमआरएनए होता है उसमें फाइव फाइव प्राइम एंड पर भी और थ्री प्राइम एंड पर भी कुछ स्पेशल सीक्वेंसेस होती हैं जिनको हम यूटीआर्स कहते हैं। वो ट्रांसलेशन में पार्टिसिपेट नहीं करती हैं, लेकिन वो इस प्रोसेस को और ज़्यादा क्या बनाती हैं, एफिशिएंट बनाती हैं। ओके, चलिए फिर आता है हमारा रेगुलेशन ऑफ जीन एक्सप्रेशन। मतलब हमें जीन जीन जो है वो कब अपना प्रोडक्ट बनाती है, कब नहीं बनाती, कितना बनाएगी कितना नहीं बनाएगी, इसको हम बोलते हैं रेगुलेशन ऑफ जीन एक्सप्रेशन, जो प्रोकैरियोट्स में काफी सिंपल है, क्योंकि प्रोकैरियोट्स में बेटा रेप्लिकेशन, ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन सब कुछ एक ही जगह हो रहा है, दैट इज साइटोप्लाज्म। अब यहाँ पे ध्यान से सुनना बेटा, डीएनए के ऊपर कोई जीन है जिसके ऊपर इंफॉर्मेशन छपी हुई है, जब तक उससे प्रोटीन नहीं बनेगा तब तक हम ये नहीं कहेंगे कि जीन एक्सप्रेस हो गई। जीन एक्सप्रेस होने का मतलब है फाइनली प्रोटीन बनना। तो अगर बैक्टीरिया में बेटा ट्रांसक्रिप्शन चालू हो गया, ट्रांसक्रिप्शन चालू हो गया, तो ये गारंटी है कि जीन एक्सप्रेस होगी ही होगी और प्रोटीन बनेगा ही बनेगा। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है एनसीईआरटी में जो क्वेश्चन बन सकती है। Transcription is the predominant site for regulation of gene expression. माने जीन एक्सप्रेस करेगी ही करेगी, ये तभी तय हो जाएगा जब बैक्टीरिया में ट्रांसक्रिप्शन चालू हो जाएगा। क्योंकि बहुत खास बात यह है कि बैक्टीरिया में ट्रांसक्रिप्शन हो ही रहा होता है, यानी कि आरएनए बन ही रहा होता है, उसके ऊपर तुरंत बनते बनते ही प्रोटीन भी बनना शुरू हो जाता है। तो बैक्टीरिया में ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन कपल्ड होते हैं, साथ साथ होते हैं। यानी कि अगर बैक्टीरिया में ट्रांसक्रिप्शन चालू हो गया तो समझ जाओ फिर कोई नहीं रोक सकता रेगुलेशन ऑफ जीन एक्सप्रेशन को। पर वहीं यूकैरियोट्स में ये बहुत जटिल है, ये बहुत कॉम्प्लेक्स है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे उसको बेटा चार पड़ाव पार करने पड़ते हैं। क्योंकि यहाँ पे रेप्लिकेशन ट्रांसक्रिप्शन तो न्यूक्लियस के अंदर हो रहा है, पर भैया जो ट्रांसलेशन है वो साइटोप्लाज्म में होगा। तो सबसे पहले तो सक्सेसफुल ट्रांसक्रिप्शन हो जाए, सॉरी हाँ ठीक है, सक्सेसफुल ट्रांसक्रिप्शन हो जाए। दूसरा, जो हमारा प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट बना है जिसको हम एच एन आर एन ए कह रहे थे, वो प्रॉपरली प्रोसेस हो जाए। फिर उसको एम आर एन ए में, एम आर, उस एम आर एन ए को फाइनली हम साइटोप्लाज्म में ट्रांसफर कर दें और फिर उस पर ट्रांसलेशन हो। जब ये चारों पड़ाव पार हो जाएंगे तब जाके तसल्ली होगी कि जीन एक्सप्रेस हो गई है, वरना कोई गारंटी नहीं है। तो यूकैरियोट्स के केस में कितने स्टेप पार करने पड़ते हैं? चार। पहला कौन सा है? ट्रांसक्रिप्शन सक्सेसफुली हो गया। फिर जो प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट बना उसकी प्रोसेसिंग करो, कैपिंग, टेलिंग, स्प्लाइसिंग। फिर जो एमआरएनए है उसको सक्सेसफुली न्यूक्लियस से साइटोप्लाज्म में भेजो, कई बार तो यही एमआरएनए खराब हो जाता है, और फिर साइटोप्लाज्म में जाके उस पर जब सक्सेसफुली ट्रांसलेशन होगा तब हम कहेंगे जीन एक्सप्रेस हो गई भैया। ठीक है बेटा, चलो अब चलते हैं लैक ऑपेरॉन पर। ऑपेरॉन डीएनए का वो टुकड़ा होता है जिसके ऊपर जीन्स का गुच्छा होता है, बहुत सारी जीन्स होती हैं और वो मिलकर एक पर्टिकुलर मेटाबॉलिज्म के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं। ये सिर्फ और सिर्फ प्रोकैरियोट्स में यानी कि बैक्टीरिया में देखने को मिलता है और इसको डिस्कवर किया था जेकोब और मोनोड ने। यहाँ पे हमारे सिलेबस में है लैक ऑपेरॉन, यानी कि लैक्टोज को मेटाबोलाइज करने के लिए डीएनए का जो टुकड़ा बैक्टीरिया में रिस्पॉन्सिबल होगा उसको हम लैक ऑपेरॉन कहते हैं, जिसमें कितनी जीन्स होती हैं टोटल बेटा? सबसे पहली जीन होती है रेगुलेटर जीन, जिसको हम इनहिबिटर जीन भी कह देते हैं, जिसका काम होता है रिप्रेसर प्रोटीन बनाना, यानी कि ऐसा प्रोटीन बनाना जो नेगेटिव रेगुलेशन के अंदर काम करता है, यानी कि जो हमेशा ऑपेरॉन को बंद करना चाहता है।
फिर आती है हमारी ऑपरेटर जीन। ऑपरेटर जीन वो जीन होती है जो रिप्रेसर प्रोटीन के साथ भाग के जुड़ना चाहती है, जहां पे रिप्रेसर प्रोटीन जाके जुड़ता है। फिर आती है हमारी बेटा स्ट्रक्चरल जी, फिर आती है हमारी प्रमोटर साइट। प्रमोटर साइट वो साइट होती है जहां पे आरएनए पॉलीमरेज जाकर बाइंड करता है। और फिर आती है हमारी स्ट्रक्चरल जीन्स जो एक्चुअल में वो एंजाइम्स बनाती हैं जो लैक्टोज को मेटाबोलाइज करेंगी, जो कितनी है, जेड, वाई और ए। जेड कोड करती है बीटा गैलेक्टोसाइडेज के लिए, जो लैक्टोज को तोड़कर ग्लूकोज और गैलेक्टोज बना देता है। वाई कोड करती है परमिएज के लिए, जो कि बैक्टीरिया की मेम्ब्रेन को परमिएबल बनाता है लैक्टोज के लिए। और ए कोड करता है ट्रांस एसिटाइलेस एंजाइम के लिए। ओके बेटा, चलो अब मीडियम में लैक्टोज नहीं है, यानी कि इकोलाई का खाना नहीं है, राइट। तो जब खाना नहीं है तो उसे पचाने की भी जरूरत नहीं है, तो ऑब्वियसली ऑपेरॉन ऑफ रहेगा। पर ऑपेरॉन ऑफ रहता कैसे है ये देखते हैं। जब मीडियम में लैक्टोज नहीं है तो जो हमारी रेगुलेटर जीन है वो रिप्रेसर प्रोटीन बनाती है। ये रिप्रेसर प्रोटीन जाकर जुड़ जाता है ऑपरेटर जीन से। ऑपरेटर जीन से जुड़ने के कारण जो हमारा आरएनए पॉलीमरेज है वो प्रमोटर साइट से जुड़ नहीं पाता, और वो प्रमोटर साइट से नहीं जुड़ पाएगा तो जो हमारी स्ट्रक्चरल जीन्स हैं उन पर ट्रांसक्रिप्शन नहीं होगा, और उन पर ट्रांसक्रिप्शन नहीं होगा तो उनसे एंजाइम्स नहीं बनेंगे और ऑपेरॉन बंद रहेगा। लेकिन जब हमारा लैक्टोज मीडियम में होता है तो वो सेल के अंदर एंट्री लेता है इकोलाई के। अब तुम पूछोगे मैम जब पर ये पर, परमिएस एंजाइम है ही नहीं तो वो एंट्री कैसे लेगा? तो बेटा ध्यान रखना कि लैक्टोज की एब्सेंस में भी थोड़ा बहुत लिटिल अमाउंट ऑफ एक्सप्रेशन जो है ऑपेरॉन का हमेशा रहता है, थोड़ा बहुत ऑपेरॉन हमेशा ऑन रहता है, लेकिन लैक्टोज उसको और बढ़ा देता है। तो थोड़ा बहुत लिटिल अमाउंट में जो परमिएस प्रेजेंट है सेल के अंदर वो लैक्टोज को अंदर आने देगा। वो लैक्टोज क्या करेगा, रिप्रेसर प्रोटीन से जुड़ जाएगा और रिप्रेसर प्रोटीन को बोलेगा भैया अब तुम नहीं रोक पाओगे, अब रोको मत ऑपेरॉन को, अब चलने दो। तो ये ये जो अपना लैक्टोज है ये इंड्यूसर की तरह काम करता है और रिप्रेसर प्रोटीन को ऑपरेटर साइट के साथ बाइंड करने नहीं देता। तो आरएनए पॉलीमरेज प्रमोटर साइट के साथ बाइंड कर जाता है और जो हमारी स्ट्रक्चरल जीन्स हैं उनके ऊपर ट्रांसक्रिप्शन होकर एमआरएनए बनता है, जो कि पॉलीसिस्ट्रॉनिक होता है क्योंकि वो बहुत तीन एंजाइम्स के लिए एक साथ कोड कर रहा है, और फिर वो तीनों एंजाइम्स बन के लैक्टोज को मेटाबोलाइज कर देते हैं। अब इस पे सवाल बेटा ध्यान से सुनना लैक ऑपेरॉन के बारे में। सबसे पहले तो लैक ऑपेरॉन एक इंड्यूसिबल ऑपेरॉन है, इंड्यूसिबल, रिप्रेसिबल नहीं, इंड्यूसिबल ऑपेरॉन है, जहां पर इंड्यूसर हमारा लैक्टोज है या कई बार हम एलोलैक्टोज कह देते हैं। ये काम करता है नेगेटिव रेगुलेशन के अंदर, माने रिप्रेसर प्रोटीन हमेशा ऑपेरॉन को ऑफ करना चाहता है। ठीक, चलिए, फिर हम चलते हैं अब ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट पर। ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट एक हिस्ट्री का बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है जिसको करने में तेरह साल लगे, थर्टीन ईयर्स। शुरू हुआ 1990 में, 1990 में, खत्म हुआ 2003 में। इसको यूएसए ने शुरू किया, फिर उसके बाद बड़ी बड़ी कंट्रीज इसके साथ आकर जुड़ गई। इसके गोल्स थे डीएनए की सीक्वेंस को जानना, उस डेटा को स्टोर करना और एनालाइज करना। इसी दौरान बायो इन्फॉर्मेटिक्स जो है वो बहुत ज़्यादा डेवलप हो गई और इसको टैकल करना था ई एल एस I को, एथिकल लीगल सोशल इश्यूज को भी। चलिए, अब डीएनए, ये जो ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट है उसके लिए सबसे पहले हमें क्या किया, हमने डीएनए को आइसोलेट किया, डीएनए को अलग किया। अब इतने बड़े डीएनए को हमें एक साथ नहीं हम टैकल कर सकते, तो हमने उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ दिया और हमने हर एक टुकड़े की बहुत सारी कॉपीज बनाकर रख ली, क्योंकि हर एक टुकड़े की कॉपीज छोटे-छोटे टुकड़ों को सीक्वेंस करेंगे फिर उनको मिला देंगे। फिर हमने एक-एक टुकड़े को बहुत सारी कॉपीज बनाकर रख ली ताकि अगर हमसे एक खराब हो जाए तो हम दूसरे इस्तेमाल कर लें। तो इसको हम कहेंगे क्लोनिंग। हमने हर एक टुकड़े की क्लोनिंग करी, उसके लिए हमें चाहिए क्या, होस्ट। उस होस्ट को हमने लिया ई कोलाई और उसके लिए हमें चाहिए वेक्टर, तो हमने वो क्या लिया, बैक्स और यैक्स, बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम्स और ईस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम्स। इनकी मदद से, इन वेक्टर्स की मदद से हमने ई कोलाई के अंदर हर एक टुकड़े की बहुत सारी कॉपीज बनाकर रख ली। फिर हमें क्या करना था, फिर हमें करना था बेटा इनको सीक्वेंस, इन छोटे-छोटे टुकड़ों को सीक्वेंस करना था। इसके लिए हमने दो अप्रोच का सहारा लिया, एक थी ई एस टी और दूसरा था सीक्वेंस एनोटेशन। ई एस टी टेक्निक का नाम था एक्सप्रेस्ड सीक्वेंस टैग्स। मतलब कुछ साइंटिस्ट ये कह रहे थे कि पूरे डीएनए को सीक्वेंस मत करो, सिर्फ डीएनए के वो वाले हिस्सों को सीक्वेंस करो जो कि एमआरएनए में एक्सप्रेस होते हैं। लेकिन दूसरे साइंटिस्ट बोले नहीं, हम दूसरा तरीका अपनाएंगे जिसको कहते हैं सीक्वेंस एनोटेशन, माने हम पूरे डीएनए को सीक्वेंस करेंगे लेकिन बाद में हम ये बोल देंगे ये कोडिंग हिस्से हैं, ये नॉन कोडिंग हिस्से हैं, पर हम पूरे डीएनए को सीक्वेंस करेंगे, राइट। तो ईएसटीज पे क्वेश्चन आया हुआ है, व्हाट आर ईएसटीज? तो आप कहोगे ईएसटीज डीएनए के वो हिस्से हैं which are expressed as RNA. तो सीक्वेंस एनोटेशन के साथ हम आगे बढ़ते हैं। तो पूरे डीएनए को फिर हमने सीक्वेंस किया और हमने यहाँ पर सीक्वेंस करने के लिए कौन सी टेक्निक का इस्तेमाल किया, फ्रेडरिक सैंगर टेक्निक। फिर सारे टुकड़ों को सीक्वेंस किया और फिर अल्टीमेटली हमने जो है बता दिया ये भैया ह्यूमन जीनोम सीक्वेंस है। ह्यूमन जीनोम के साथ साथ बहुत सारे नॉन ह्यूमन जो सीक्वेंस है वो हम जानते हैं आज की तारीख में, जैसे बैक्टीरिया, ईस्ट, सीनोरेब्डाइटिस जो कि एक निमेटोड है, और राइस, अराबिडोप्सिस, इनके भी जीनोम हमने सीक्वेंस किए हैं। अब ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट से हमारे पास कुछ बहुत सरप्राइजिंग चीजें सामने आई। क्या? कि पहले हम मानते थे कि डीएनए पे लाखों जीन्स होती होंगी, लेकिन ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट के बाद पता चला नहीं भैया तीस हजार या उससे कम ही होती हैं जीन्स। फिर हमें पता चला 98% डीएनए जंक डीएनए होता है जो किसी इंफॉर्मेशन के लिए कोड ही नहीं करता, केवल 2% डीएनए ही प्रॉपर कोडिंग करता है, लेस देन 2% डीएनए।
फिर पता चला कि एक एवरेज जीन में तीन हज़ार बेसिस होते हैं, एक एवरेज जीन में, लेकिन कुछ जीन्स एक्सेप्शनल हैं, जैसे डिस्ट्रोफिन जीन जो कि क्रोमोसोम एक्स पर होती है, उसमें 2.4 मिलियन बेसिस होते हैं। और सबसे छोटी जीन पाई जाती है क्रोमोसोम वाई पर, जिसमें सिर्फ़ 14 बेसिस होते हैं, वो है टेस्टिस डिटरमाइनिंग फैक्टर जीन। फिर उन्होंने बताया कि डीएनए में कुछ बहुत ही मज़ेदार चीज़ें होती हैं, जिनको हम कहते हैं स्निप, सिंगल न्यूक्लियोटाइड पॉलीमॉर्फिज्म। मतलब हमारे पूरे डीएनए पर 1.4 मिलियन लोकेशन ऐसी हैं जहाँ पर हम एक दूसरे से सिर्फ़ एक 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 न्यूक्लियोटाइड में डिफर करते हैं। राइट? ध्यान से सुनना, सिर्फ़ एक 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 न्यूक्लियोटाइड में डिफर करते हैं, उसको हम कहते हैं स्निप, सिंगल न्यूक्लियोटाइड पॉलीमॉर्फिज्म। कितनी लोकेशन है डीएनए पर ऐसी? 1.4 मिलियन लोकेशन, राइट? चलिए, फिर क्रोमोसोम वन जो होता है बेटा, वो सबसे बड़ा क्रोमोसोम होता है जिस पर सबसे ज़्यादा जीन्स होती हैं, 2968 जीन्स होती हैं। और क्रोमोसोम वाई सबसे छोटा क्रोमोसोम होता है जिसपे सिर्फ़ 231 जीन्स होती हैं, 231 जीन्स होती हैं। ओके, चलिए, ये सब हमें ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट से जानने में पता चला। फिर अब जब क्योंकि हमें सारा सीक्वेंस पता है तो इससे हमें बहुत फ़ायदा हुआ, हम बहुत सारी बीमारियों को डायग्नोज कर सकते हैं, उनको ठीक कर सकते हैं। फिर आता है हमारा डीएनए फिंगरप्रिंटिंग। हमारे डीएनए पर कुछ ऐसे छापे हैं बेटा जिनको हम एक ह्यूमन की यूनिक पहचान के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, और उन छापों को हम कहते हैं रेपिटेटिव डीएनए या सैटेलाइट डीएनए। और सैटेलाइट डीएनए और सैटेलाइट क्रोमोसोम में कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों अलग बातें हैं। सैटेलाइट डीएनए रेपिटेटिव डीएनए होता है, यानी कि ऐसा डीएनए जिसमें एक पर्टिकुलर सीक्वेंस अपने आप को बार-बार दोहराती है। रेपिटेटिव डीएनए को ही हम सहारा बनाते हैं क्या करने के लिए? अपनी डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का, राइट? हम सारे एक दूसरे से सिमिलर हैं, हम सारे 99.9% सिमिलर हैं, हम सिर्फ 0.1% एक दूसरे से डिफर करते हैं। ओके, अब ये जो 0.1% है ये भी बहुत होता है। 0.1% होता है हमारे डीएनए का 3 into ten raise to the power six base pairs, जो कि बहुत है, राइट? इसमें हम रेपिटेटिव सीक्वेंस में भी एक दूसरे से डिफर करते हैं। अब जो हमारा सैटेलाइट डीएनए है बेटा, वो भी दो तरह का हो सकता है, माइक्रो सैटेलाइट और मिनी सैटेलाइट। माइक्रो सैटेलाइट में जो रिपीटिंग सीक्वेंस होती है वो छोटी होती है, मिनी सैटेलाइट में थोड़ी बड़ी होती है। मिनी सैटेलाइट का एग्जाम्पल है V N T R, variable number tandem repeats. इसका मतलब क्या है बेटा सुनो, हम जितने भी ह्यूमंस हैं हमारे अंदर एक रेपिटेटिव सीक्वेंस कंजर्व्ड होती है, मतलब एक जैसी होती है। जैसे मैं सपोज कह रही हूँ A T G C T T A T, ये सीक्वेंस है।
अब यही सेम सीक्वेंस मेरे डीएनए पर, इसके नंबर ऑफ रिपीट्स, यही सेम सीक्वेंस अपने आप को कितनी बार दोहराएगी, ये मेरे क्रोमोसोम नंबर वन पे अलग है और किसी पर्सन टू के क्रोमोसोम पे अलग होगा। यानी कि सीक्वेंस तो सेम है पर वो खुद को कितनी बार दोहराएगी ये हम सब में अलग-अलग है। इसीलिए इसका नाम है वेरिएबल नंबर टैंडम रिपीट, मतलब ऐसा रिपीट जिसका नंबर हम सब में अलग-अलग है, वेरिएबल है। और यही बेसिस होता है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का। किसी भी दो पर्सन का वीएनटीआर सेम नहीं हो सकता एक्सेप्ट मोनोजाइगोटिक ट्विंस। ऐसे ट्विंस जो एक ही जाइगोट से टूट कर बने हैं, उनको कोई नहीं बता सकता भैया खून किसने करा है <laughs> जब तक वो खुद ना बताए। चलो तो बेटा डीएनए फिंगरप्रिंटिंग करते कैसे हैं? अब जो दया है वो दया पहुंचा क्राइम साइट पे, उसे मिला एक बाल, एक हेयर फॉलिकल मिला, उससे अब मुजरिम को ढूंढना है। तो उसने सबसे पहले उस हेयर फॉलिकल से डीएनए को निकाल लिया, डीएनए आइसोलेट कर लिया। फिर उसने क्या किया, कुछ सर्टेन एंजाइम्स का इस्तेमाल किया जिनको हम कहते हैं रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम। इस एंजाइम ने क्या किया, डीएनए को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ दिया। अब बेटा ध्यान देना, जहां जहां रेपिटेटिव सीक्वेंस होती है ना, वहां वहां होती है कुछ स्पेशल साइट्स जिन पे रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम उन्हें आके काटता है। तो समझो डीएनए के वो टुकड़े टुकड़े जो जहां जहां पे रेपिटेटिव सीक्वेंस हैं उन टुकड़ों के आसपास रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम कट लगाएगा। तो यानी कि जो अल्टीमेट टुकड़े बनेंगे उन टुकड़ों में कुछ टुकड़े ऐसे होंगे जिन पे रेपिटेटिव सीक्वेंस नहीं होगी, कुछ टुकड़े ऐसे होंगे जिन पे रेपिटेटिव सीक्वेंस होंगी। तो फिर अब नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करते हैं, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, जिसमें हम इन सारे टुकड़ों को अलग कर लेते हैं बेस्ड ऑन their size. चलो अब ये सारे अलग हो गए। फिर उसके बाद हम क्या करते हैं बेटा, हम इन डीएनए के टुकड़ों को दूसरी मेम्ब्रेन के ऊपर ट्रांसफर कर देते हैं, क्योंकि जो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में अगेरोस जेल की जो वो होती है वो चिपचिपी होती है, तो हम इसको नाइट्रोसेल्यूलोज मेम्ब्रेन या नाइलॉन की मेम्ब्रेन के ऊपर ट्रांसफर कर लेते हैं। इसको हम बोलते हैं सदर्न ब्लॉटिंग। ओके, फिर इसके बाद हम क्या करते हैं बेटा, हाइब्रिडाइजेशन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हम क्या करते हैं बेटा, ये जो नाइलॉन मेम्ब्रेन के ऊपर हमारे डीएनए के टुकड़े हैं, हम इनको एल्केलाइन सॉल्यूशन की मदद से डबल स्ट्रैंडेड से सिंगल स्ट्रैंडेड बना लेते हैं। ओके, फिर हम क्या करते हैं, हाइब्रिडाइजेशन। इसमें हम क्या करते हैं, हम इस नाइलॉन मेम्ब्रेन के ऊपर छोड़ देते हैं डीएनए प्रोब। अब ये डीएनए प्रोब क्या चीज है? डीएनए प्रोब एक ऐसा आर्टिफिशियल डीएनए है जो हम लैब में बनाते हैं, जो सिंगल स्ट्रैंडेड होता है और उसके ऊपर जो सीक्वेंस होती है वो जो हमारा वीएनटीआर सीक्वेंस थी ना, A T G C T T A T, उसके कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस इस डीएनए पर होती है। और इसमें हम रेडियो एक्टिव मटेरियल का इस्तेमाल करते हैं ताकि जहां जहां पर ये चिपके जाके वो वो एरिया चमके।
तो हम अपने डीएनए प्रोब को छोड़ देते हैं नाइलॉन मेम्ब्रेन के ऊपर। जहां जहां हमारी वीएनटीआर सीक्वेंसेस होंगी वहां वहां ये डीएनए प्रोब जाकर चिपक जाएगा, और जहां जहां नहीं होंगी वहां वहां ये चिपकेगा नहीं। तो इस प्रोसेस को हम हाइब्रिडाइजेशन कहते हैं। फिर लास्ट स्टेप होता है ऑटो रेडियोग्राफी। जब हम एक्सरे डालेंगे बेटा तो वो डीएनए के वो वो टुकड़े जिनसे ये हमारा डीएनए प्रोब जाकर चिपका है, यानी कि जिन पर वीएनटीआर सीक्वेंस है, वो चमकेंगे, बाकी के नहीं चमकेंगे, राइट। तो हमें एक पैटर्न मिल जाएगा, इसी को ही हम डीएनए फिंगरप्रिंट कहते हैं। फिर हम कंपेयर कर लेंगे। तो दया को पता चला हमने दो पर्सन पकड़े थे, ए और बी। अच्छा भाई इसका डीएनए फिंगरप्रिंट तो ए से मिल रहा है, पकड़ लो इसको, चढ़ाओ फांसी। ठीक है बेटा, तो एक बार फटाफट से देख लेते हैं डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के स्टेप। सबसे पहले आइसोलेशन ऑफ डीएनए, फिर उसके बाद रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम से उसको काटो। यहां पर हमें देखने को मिलता है R F L P, restriction fragment length polymorphism. माने जब हम अपने डीएनए को रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से काटेंगे तो उसके जो टुकड़े होंगे, जो उनके फ्रैगमेंट्स होंगे, उनकी लेंथ अलग-अलग होगी। पॉलीमॉर्फिज्म मतलब अलग-अलग लेंथ होगी। फिर डीएनए को रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से काटने के बाद थर्ड स्टेप क्या होगा, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, फिर उसके बाद सदर्न ब्लॉटिंग, फिर उसके बाद हाइब्रिडाइजेशन और फिर उसके बाद ऑटो रेडियोग्राफी। ये स्टेप्स अरेंज करने को आ जाते हैं। हाँ, तो इसके साथ हमारा पूरा चैप्टर होता है ख़त्म बेटा। मैंने पूरा कोशिश किया कि एनसीईआरटी की कोई लाइन वर्ड ना छूटे। इसको बंद करके एक बार फिर से अपनी एनसीईआरटी रीड कर लेना and your chapter will be prepared. Thank you, love you all.